जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका Vijaypath Education के जीके का महायुद्ध स्टार्ट होने जा रहा है। फटाफट शेयर कर दीजिए, अपने मोबाइल स्विच ऑफ कर लीजिए और साइलेंट कर लीजिए और जल्दी से शेयर कर दीजिए लिंक को, तो हम अपनी क्लास जो है वो कंटिन्यू करते हैं। जीके का महायुद्ध सामने शुरू हो रहा है। Army की कितनी तैयारी है, 25 जुलाई की परीक्षा की कितनी तैयारी हो चुकी है, तो देखते हैं आपकी आज की तैयारी कितनी हुई है। साथ में मेरे साथ आज आए हैं मुनीष शर्मा।
धन्यवाद सर, welcome है आप सभी का Vijaypath Defence Education Palampur की तरफ से। सो, आज आपके लिए जीके का महायुद्ध होने वाला है। 25 जुलाई की जो आपकी परीक्षा होनी है Army की, उसके लिए आपके लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट जीके का महायुद्ध रहेगा। सो, सभी question army, GD, technical clerk और नर्सिंग असिस्टेंट के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट रहेंगे। सो, जल्दी से आप सब हमारे साथ जुड़ जाएं। 25 जुलाई की टारगेट परीक्षा आपके लिए है। सो, जल्दी से वीडियो को शेयर कर दें, सेशन को शेयर करें अपने फ्रेंड्स में और जल्दी से हमारे साथ जुड़ जाएं।
जल्दी से आ जाइए सभी ऑनलाइन, सभी मुझे कमेंट करके अपने ऑनलाइन जो है वो कमेंट्स डालें तो हम आगे कंटिन्यू क्लास को करें। जल्दी से जल्दी शेयर कर दीजिए, लिंक को शेयर कर दीजिए बेटे, तो कंटिन्यू करते हैं क्लासेस को। जैसे कि आपने कहा था कि हमें जीके का महायुद्ध चाहिए, तो हम जीके का महायुद्ध ले आए हैं आपके लिए, तो जल्दी से कमेंट कर दीजिए, लिंक शेयर करें सभी को, तो हम आगे कंटिन्यू कर पाएंगे।
जल्दी से वीडियो को शेयर कर दें। महामैराथन आपके लिए रहने वाली है आज की वीडियो।
आकाश चौधरी जुड़ चुके हैं, ऋतिक चौधरी जुड़ चुके हैं। सभी जल्दी से जल्दी कमेंट करते चलें, जल्दी जल्दी कमेंट करते चलें। अपने जितने भी व्हाट्सएप ग्रुप्स हैं शेयर कर दीजिए, शेयर करें व्हाट्सएप ग्रुप पे शेयर करें, जल्दी से शेयर कर दीजिए और कॉल ना करें अभी।
जल्दी से सेशन को शेयर करें अपने फ्रेंड्स में, जल्दी से हमारे साथ जुड़ जाएं ताकि जल्दी ही हमारी जो जीके की महामैराथन होने वाली है वो जल्दी ही हम स्टार्ट कर सकें। सो वीडियो को शेयर करें ज़रूर अपने फ्रेंड्स में। योगेश कपूर हमारे साथ जुड़ चुके हैं, रजत शर्मा भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। Welcome है आप सभी का। सो जीके का महायुद्ध आज आप सबके लिए हम लेके आए हैं। 25 जुलाई की जो आपकी परीक्षा होने वाली है, कितनी तैयारी हो चुकी है आपकी। सो आप यहाँ से
अपनी तैयारी को जो है वो चेक कर लीजिए कि आपकी तैयारी कितनी हो चुकी है। 25 जुलाई और 29 अगस्त, 29 अगस्त को मैं जो है वो Army की भर्ती परीक्षा एआरओ हमीरपुर की होने जा रही है और 25 ही जुलाई को शिमला एआरओ और साथ में ही हमारे मंडी एआरओ और Palampur एआरओ, यानी कि तीनों एआरओ, पूरे हिमाचल के एआरओ तीनों की आज 25 जुलाई को एग्ज़ाम होने जा रहा है। तो आप तैयारी कर लीजिए, कितनी तैयारी हुई है वो आप मुझे शो करें और अपनी तैयारी को चेक करें और जल्दी से शेयर कर दीजिए इस बटन को, जल्दी से शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और हम आगे कंटिन्यू कर पाएँ इस कक्षा को।
सो, जल्दी से शेयर करें इस सेशन को। 25 जुलाई की परीक्षा के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज़ आपके लिए हम आज लेके आए हैं, जिसमें कंप्लीट आपका जीके आज हम डिस्कस करेंगे, चाहे वो आपका भूगोल हो, इतिहास हो, खेल से रिलेटेड क्वेश्चन हो, फेमस पर्सन से रिलेटेड क्वेश्चन हो, हर टाइप के क्वेश्चन जो हैं Army एग्ज़ाम में जो बार बार पूछे जाते हैं उनका आज महामैराथन हम आप सबके लिए लेके आए हैं। सो वीडियो को शेयर करें। सचिन कुमार हमारे साथ जुड़ चुके हैं, welcome है आप सभी का। विकास राणा, अमित दीवान, आप सभी का welcome है। जल्दी से अपने फ्रेंड्स को भी शेयर कर दें ताकि हमारी जो जीके का महायुद्ध होने वाला है, महामैराथन होने वाली है, सो जल्दी ही हम उसको स्टार्ट कर सकें। सभी क्वेश्चन आपके army GD, technical clerk, tradesman और नर्सिंग असिस्टेंट एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। सो जल्दी से आप सब हमारे साथ जुड़ें, अपनी तैयारी को चेक करें कि कितनी आपकी तैयारी हो चुकी है। एग्ज़ाम जल्दी ही आपका आ गया है, 25 जुलाई टारगेट है आप सबके लिए। और जिनका भी एग्ज़ाम थोड़ा सा डिले हुआ है वो भी अपनी जीके की तैयारी को चेक कर सकते हैं। अभिषेक शर्मा जुड़ चुके हैं हमारे साथ, welcome है उनका भी।
तो कक्षा का जो है वो समय जो है वो स्टार्ट हो चुका है, तो हम अपनी कक्षा की तरफ चलने की तरफ शुरू करते हैं और देखते हैं कि आपकी तैयारी कितनी है। और मिस्टर चौधरी लकी भी आ चुके हैं, जिंदाबाद। ऋतिक चौधरी जल्दी करो प्लीज़ सर। ओके दोस्त, शेयर कर दीजिए बेटा, बस लास्ट शेयर कर दीजिए, कितना शेयर हुआ है अपने शेयर जरूर बताएँ, कितना शेयर किया है। राहुल कुमार जय हिंद, विकास राणा, आप सबका स्वागत है। सभी शेयर कर दें अपना इस स्ट्रीम को, शेयर कर दें तो हम कंटिन्यू करें अभी एक लक्ष्य को, तो कंटिन्यू कर रहे हैं आपकी ही डिमांड पे। तो जो पहला सवाल है वहां से शुरू कर रहे हैं। सभी आंसर की जरूर नोट ना करें, ये नोट करें कि आपके आज की प्रैक्टिस या आज तक कितनी प्रैक्टिस आपकी हो चुकी है। जितनी ज्यादा आपकी प्रैक्टिस हो चुकी है आप चेक कर लीजिए। रविंदर कुमार, तो पहला सवाल स्टार्ट कर रहे हैं। तो पहला सवाल है कि सिंधु घाटी सभ्यता, सिंधु घाटी सभ्यता के लोग किससे परिचित नहीं थे? तांबा, चांदी, सोना या लोहा, वो किसके बारे में नहीं जानते थे? जल्दी से कमेंट करें आप, मुझे बताएं कि वो किसके बारे में नहीं जानते थे। सिंधु घाटी सभ्यता के लोग किसका नॉलेज नहीं था? तो जल्दी से कमेंट करें। ए बी सी डी चार ऑप्शंस हैं। लकी, सोना, कल्पना ए के साथ जा रही है, तांबा, आयरन, रजत शर्मा, योगेश कुमार, राकेश कुमार, लोहा। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। निखिल वालिया, शुभम, अजय वर्मा, बहुत बढ़िया बेटा। पर आपका पहले का आंसर, पहले का आंसर लोहा, लोहे के बारे में उनको ज्ञान नहीं था। Correct option is D option. दूसरा सवाल, साथ साथ में कमेंट करते रहना बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा युग्म सही सुमिलित नहीं है? मतलब कौन सी जो है वो मैच नहीं कर रहा है बेटा। लोथल, लोथल क्या व्यापारिक गतिविधियों का केंद्र था? कालीबंगा अनुशासनिक अग्निवेदियों की कतारें के लिए था। चुंदराहड़ो जहाज निर्माण के लिए था। लोथल भांगड़ निर्माण के लिए था। ए बी सी डी चार ऑप्शंस है, जल्दी से अपना कमेंट करें। तो सभी कमेंट करते रहें। बहुत बढ़िया। टू दूसरे का सी ऑप्शन, सी ऑप्शन के साथ जा रहे हैं सभी के सभी। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया बेटा। मैं आपको एक बात बोल देता हूं, नकल ना करें कोई भी, बस अपने ही तरफ से क्वेश्चंस करते रहें, अपने ही क्वेश्चंस का जवाब देते रहें। अगला सवाल, कालीबंगा किस प्रदेश में विद्यमान है? उत्तर प्रदेश, सिंध, राजस्थान या गुजरात? चार ऑप्शंस हैं आपके सामने, चारों ऑप्शन में से कोई भी आंसर दीजिए। तीसरे का क्या निकाल रहे हैं? तीसरे का सी ऑप्शन के साथ जा रहे हैं बहुत से बच्चे। और ऑप्शंस डालिए, डालिए, डालिए बेटा, ऑप्शंस डालिए। कितनी है आज की मैराथन, देखते हैं। आज आपके लिए लेकर आए हैं लंबी क्लास, जब तक होगी तब तक चलेंगे, जब तक खत्म ना होते हैं। 800 से ज्यादा सवालों के जवाब देंगे आज। तो तीसरे सवाल का आंसर जो है वो आ चुका है सी, राजस्थान।
नेक्स्ट, सिंधु घाटी के लोग किसकी पूजा करते थे? सिंधु घाटी के लोग किसकी पूजा करते थे? जल्दी से कमेंट कर दें अपने साथ में। नीम के पेड़ की, पीपल के पेड़ की, बरगद के पेड़ की या सागौन के पेड़ की? जल्दी से चौथे सवाल का आंसर दें। A B C D, people के पेड़ की। बहुत बढ़िया शुभम राणा, सचिन कुमार, हर्ष दोहर सभी आंसर दे रहे हैं। प्रिंस चौधरी, विशाल, आशीष, रविंदर, बलजीत, जल्दी से शेयर करते रहें बेटा, स्ट्रीम को शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए। पीपल के पेड़ की, पीपल के पेड़ की वे पूजा करते थे और साथ में पशुपति को मानते थे ये। नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाता है, कौन सा सिंधु घाटी सभ्यता का बंदरगाह था स्थल? कौन सा स्थल जो है वो सिंधु घाटी सभ्यता का बंदरगाह था? जल्दी से कमेंट करें। Mohenjodaro, Chiraat, Lothal, Rangpur, A B C D, चार ऑप्शंस। ए बी सी डी चार ऑप्शंस हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है, साथ साथ में आंसर देते रहिएगा। बंदरगाह टाउन कौन सा है? लोथल। लोथल जो इसका है वो सही जवाब है। नेक्स्ट अगला प्रश्न आ रहा है। सभी अपनी अपनी तैयारी को चेक करें, ये ना करें कि टीचर हमारा नाम नहीं ले रहे हैं। आज हम नाम नहीं लेंगे, आप अपनी कमेंट करके अपनी तैयारी को चेक करेंगे और हम आपको लिए बस आपके लिए ये किताब जो है उसके प्रश्न जो है वो हम लेकर आए। कौन सा स्थल आधुनिक गुजरात में स्थित है, जो यानी कि एट प्रेजेंटली गुजरात है, उसमें हड़प्पा है, लोथल है, रंगपुर, बनवावली, भगव भगवत राव या रोपड़। तो ए ऑप्शन दी है, उसमें दूसरा, चौथा और छठा है, पहला, तीसरा और पांचवा। कौन सा आंसर होगा? ए बी सी डी, चार ऑप्शंस। तो सभी आंसर कर रहे हैं, बहुत बढ़िया। सी ऑप्शन के साथ सभी का आंसर आ चुका है, सी ऑप्शन के साथ चले गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन सातवें का बी के साथ जा रहे हैं। सिंधु सभ्यता के घर किसके बने थे? सबसे फास्ट आंसर अभिषेक शर्मा सेवन बी के साथ हैं, बहुत बढ़िया। जल्दी से कमेंट कर दीजिए, सभी को जोड़िए, अपने साथ जोड़िए जोड़िए। आज तो है भैया, आज तो हम पटाखे हो जाएंगे। महास्नानागार सिंधु घाटी सभ्यता के किस स्थान पर पाया गया है? नहाने का स्थान है, कौन सी जगह पर मिला है भैया, जल्दी से देखो।
तो आंसर क्या है? मोहनजोदड़ो। मोहनजोदड़ो कहां पर स्थित है? नौवां सवाल, मोहनजोदड़ो कहां पर स्थित है? जल्दी से अपना सवाल का। लरकाना पाकिस्तान, लरकाना पाकिस्तान में मोहनजोदड़ो जो है वो प्रेजेंट है बेटा। जल्दी से कमेंट करते रहना है, आपको कुछ नहीं करना है, कमेंट करते रहिए। अपनी तैयारी को चेक कर लीजिए कि हमारी तैयारी कितनी हुई है। आर्य भारत में कहाँ से आए? अंटार्कटिका, पूर्वी यूरोप, उत्तरी अमेरिका या मध्य एशिया? जल्दी से कमेंट करिए, कमेंट करिए, कमेंट करते चलिए। कमेंट की स्पीड जो है वो बढ़ती चलने जानी चाहिए। जितनी कमेंट करेंगे वो उतना बढ़िया है। कमेंट करते रहें। तो डी ऑप्शन मध्य एशिया से आए थे ये। आर्य कहाँ से आए थे? मध्य एशिया से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे पुराना वेद कौन सा है? सबसे पुराना वेद कौन सा है? ऋग, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद। जल्दी से कमेंट करो। ए बी सी डी चार ऑप्शंस। जल्दी से कमेंट करें। वेदों में सबसे पुराना वेद ऋग्वेद। ऋग्वेद के साथ कितने बंदे जा रहे हैं? जल्दी से कमेंट करो। कौन कौन बंदा पेपर दे रहा है भैया? जल्दी से जल्दी करो। नेक्स्ट, किस फसल का ज्ञान वैदिक कालों के लोगों को नहीं था? जौ, गेहूं, चावल, तंबाकू। क्या नहीं खाते थे भैया? ए बी सी डी चार ऑप्शंस हैं। क्या नहीं खाते थे? तो आंसर बताएं। आंसर है तंबाकू। वो नशा नहीं करते थे। देख लो भैया, नशा नहीं करते थे। नेक्स्ट अगला है, प्रसिद्ध विज्ञान मैक्स मूलर विद्वान जो थे मैक्स मूलर, वो किस देश के रहने वाले थे? मैक्स मूलर कौन से देश के रहने वाले थे? तो इसका करेक्ट आंसर है जर्मनी। वो जर्मनी के रहने वाले थे। सभी जल्दी से कमेंट करके अपने आंसर की इसके साथ चेक कर लें अपने अपने आंसर। अगला सवाल, वेद कितने प्रकार के होते हैं? चार, आठ, नौ, दस। जल्दी से कमेंट करो, कौन आंसर दे रहा है? फटाफट आंसर करो भैया, आंसर करो, कमेंट डिलीट ना करो। जो कमेंट हो गया सो हो गया, कमेंट कर दो, कमेंट करो। वेद कितने प्रकार के होते हैं? आंसर कितना आया? वेद कितने प्रकार के होते हैं? योगेश, आशीष चौधरी, राकेश कुमार, हर्ष, बलजीत, राहुल।
तो वेद चार प्रकार के होते हैं, जो कि हमने अभी पीछे पढ़े हैं, आपने भी देखे होंगे, आपको भी अभी याद रहा हो। तो क्वेश्चन में मैंने बताया था कि सामवेद, अर्थवेद, यजुर्वेद, ये दिए थे चार वेद। इसी प्रकार से वेद कितने प्रकार के होते हैं? चार वेद में। इनमें से कौन सा वेद नहीं है? ऋग्वेद, यजुर्वेद, उपनिषेध या अर्थवेद। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, सी ऑप्शन के साथ बहुत ज्यादा बढ़िया बच्चे, बहुत बढ़िया। एच पी जी के ट्रिक्स, बहुत बढ़िया बेटा, तैयारी करो, जल्दी जल्दी से शेयर करो साथ में। किस वैदिक देवता की प्रस्तुति ऋग्वेद में सबसे अधिक की गई है? वरुण, रुद्र, इंद्र या अग्नि? तो आंसर इज सी, इंद्र। सभी साथ साथ में कमेंट करिएगा, हम भी टाइम नहीं देंगे भैया। ऋग्वेद में गायत्री मंत्र किसे समर्पित है? इंद्र, अग्नि, सावित्री या उषा? Answer is Savitri. टाइम नहीं देंगे भैया देखने का, इतना समय नहीं है। जल्दी जल्दी आप भी कमेंट करते चलो, साथ साथ में शेयर करते चलो, ठा ठा करके अपनी आंसर सभी को दो। जैनियों के पहले तीर्थकर कौन थे? अरिन, अर, अरिष्ट नेमी, पार्श्वनाथ या अजितनाथ या ऋषभदेव? तो डी ऑप्शन ऋषभदेव। कंबोडिया के अंगकोरवाट मंदिर में सबसे अधिक चित्रकारी की गई बुद्ध, विष्णु, तीर्थकर या कंबोडिया के राजा की? तो आंसर किसका आएगा? विष्णु के साथ। विष्णु के साथ जाइए सभी। अजंता की गुफाएं महाराष्ट्र में हैं, कहां पे हैं, वो किससे धर्म से जुड़ी हैं? सिंधु घाटी, बुद्ध, जैन या इनमें से कोई नहीं? तो सिंधु घाटी की सभ्यता जो अजंता की गुफाएं हैं वो आपकी किससे जुड़ी हैं? बौद्ध धर्म से, बौद्ध धर्म से जुड़ी हैं। महावीर स्वामी किस क्षत्रिय राजवंश से संबंधित हैं? शाक्य, जात्रिक, लक्ष्मी या वर्धन? क्या आंसर आएगा? जात्रिक। नेक्स्ट क्वेश्चन बाईसवां, स्वामी महावीर के जीवन की घटनाओं में स्थल जो सूचियां दी हैं उसमें से आपको मैच करना है। यानी कि पहला बोल रहा है ज्ञान प्राप्ति पावा में हुई या निर्वाण जाबिक ग्राम में, पहली संगीत जैन संगीत कुंदन ग्राम में, जन्म स्थान पाटलिपुत्र, ए बी सी डी की साथ दी गई हैं आपके पास ऑप्शन। तो इसमें से कौन सी ऑप्शन ठीक रहेगी? तो ठीक है बी ऑप्शन। जो बी ऑप्शन बोलती है ए का आंसर जो है वो टू, यानी कि ज्ञान प्राप्ति जो है वो किसके, किसको होगी? जाबिक ग्राम में हुई थी। दूसरा बी वो हुआ था पावा में। इसी प्रकार से पहला जैन संगीत जो है वो हुआ था पाटलिपुत्र में। और इसी प्रकार से जन्म स्थान कुंदन ग्राम या कुंडल ग्राम में हुआ था। तो इसी प्रकार से तैयारी करते रहो, तैयारी करो, शेयर कर दो यार, अब तो शेयर करो। जैन गुरुओं के स्वामी महावीर से पहले क्या कहते थे? भिक्षु, महर्षि, महापुरुष या तीर्थकर? क्या आंसर आएगा? तीर्थकर। जल्दी से कमेंट करते रहो, जल्दी शेयर कर दो यार, कमेंट करते चलो जल्दी जल्दी, क्योंकि कमेंट का ही वैल्यू होगी आपकी। निम्न में से कौन सा कथन जैन धर्म के बारे में गलत है? गलत बात कर रहा है। जैन धर्म के 24 तीर्थकर पहले ऋषभदेव, अंतिम वर्धमान महावीर स्वामी थे, तेईसवें पार्श्वनाथ थे। त्रिरत्न सिद्धांत और पांच व्रत की मुख्य शिक्षा है। जैन धर्म व बौद्ध धर्म कर्म सिद्धांत के विश्वास नहीं करते थे, तो ये नहीं है, ये वो इनके ऊपर विश्वास करते थे और यहां पर गलत दिया है, विश्वास नहीं करते थे। कमेंट करो बेटा, कमेंट करो, शेयर करो, जल्दी जल्दी कमेंट करते रहो। गौतम बुद्ध ने पहला उपदेश डियर पार्क में दिया, ये कहां पर है? राजगिरी, गया, सारनाथ या रांची? क्या आंसर आएगा? तो इसका आंसर आएगा सारनाथ, तो सारनाथ में है ये। अगला सवाल, नालंदा विश्वविद्यालय विद्या के एक महान केंद्र था, बौद्ध धर्म के लिए, जैन धर्म के लिए, वैष्णव धर्म के लिए या तंत्र धर्म के लिए? तो करेक्ट आंसर is बौद्ध धर्म के लिए, बौद्ध धर्म के लिए था। जल्दी से कमेंट करो, कमेंट करो बेटा, कमेंट करते रहो जल्दी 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 जल्दी, जितना कमेंट करोगे उतना बढ़िया है। निम्न में से कौन से स्थान व घटना का जोड़ा गौतम बुद्ध से संबंधित नहीं है? लुम्बिनी जो है वो वहां पर उनका जन्म हुआ, बोध गया में आत्मदर्शन हुआ, कुशीनगर में निर्वाण हुआ, सारनाथ में गृह त्याग किया। तो ये गृह त्याग जो है वो सारनाथ में नहीं किया है, तो इसलिए ये उनके जीवन से नहीं जुड़ा है, जीवन से नहीं जुड़ा है। तो इसके लिए डी ऑप्शन चलेगी। सभी हाइड कर रहे हैं भैया, हाइड ना करो। नेक्स्ट, शैलेंद्र राजाओं ने विश्व का सबसे विशाल स्तूप बोरोबुदूर का निर्माण कहाँ करवाया? जावा यानी कि इंडोनेशिया में, मनीला, कंबोडिया या जा लाओस, लाओस। तो इसका आंसर है इंडोनेशिया।
नेक्स्ट, निम्न में से किसका जन्म या मृत्यु वैशाख पूर्णिमा के दिन हुई? बुद्ध, महावीर, शंकराचार्य, चैतन्य। तो आंसर है बुद्ध। बुद्ध जी का जो देहांत है या मृत्यु है वो वैशाख पूर्णिमा के दिन हुई थी। जीके ट्रिक बहुत बढ़िया बेटा, बहुत ही अच्छा है, आपके आंसर्स बिल्कुल है। बस कमेंट करते रहो, कमेंट करते रहो, जल्दी से शेयर कर दो स्ट्रीम को। नेक्स्ट आ जाता है, निम्न में से सबसे पुराना राजवंश कौन सा है? मौर्य वंश, पल्लव, चोल, गुप्त। कमेंट करिए हर्ष, जल्दी से कमेंट कराओ, कमेंट करें। मौर्य वंश सबसे पुराना वंश है, आंसर ये होगा। निम्न में से किस स्थल पर सिकंदर की मृत्यु हुई? पटाड़ा, पटियाला होगा, तक्षशिला में, बेबीलोन में या जेड्रोसिया? तो आंसर इज बेबीलोन। प्राचीन भारत में मगध की राजधानी प्रारंभ में क्या थी? पाटलिपुत्र, राजगृह, वैशाली या वाराणसी? तो आंसर इज राजगीर। जल्दी से कमेंट करते रहो। देखो दोस्तों, इससे आपको ये पता लगेगा कि हमारी इस बुक से रिलेटेड कितनी तैयारी हो चुकी है, इसीलिए आपको ये समय दिया जा रहा है अपनी बुक्स को तैयारी करने का, और कुछ नहीं है। मौर्य वंश की स्थापना किसने की? बिंदुसार, बिंबिसार, चंद्रगुप्त या अशोक? कमेंट करो। ए बी सी, चंद्रगुप्त। मौर्य साम्राज्य का समय काल क्या था? 273 से 236 बीसी, 300 से 184, 40 से 176, 200 से 96। तो क्या आंसर होगा? आंसर होगा बी ऑप्शन। बी ऑप्शन के साथ जाएंगे सभी। बौद्ध धर्म का प्रचार करने के लिए अशोक ने श्रीलंका किसे भेजा था? कौटिल्य, पुष्यमित्र मित्र या बाणभट्ट या महेंद्र को? तो आंसर इज महेंद्र। चंद्रगुप्त मौर्य के पोते का नाम क्या था भैया? बिंबिसार, अशोक, मैक्सनीज या समुद्रगुप्त? तो चंद्रगुप्त मौर्य के पोते का नाम था अशोक। कलिंग का युद्ध कब लड़ा गया? कलिंग का युद्ध कब हुआ? दो सौ इकसठ, दो, दोनों ऑप्शंस आई हैं बेटा, एक एडी में है, एक बीसी में, याद रखिएगा ये बीसी वाला आंसर चलेगा, इसमें कौन सा चलेगा? बीसी वाला। दोनों ऑप्शन में एडी है, बीसी है, इसलिए बीसी याद रखिएगा, बिफोर क्राइस्ट। ठीक है, नेक्स्ट आता है दिल्ली के पास जो मेहरौली में अशोक स्तंभ लगाया है, सॉरी लोह स्तंभ लगाया है, वो किस वंश के शासक ने लगाया था? मतलब मेहरौली में जो कुतुब मीनार के पास लगा ये लोह स्तंभ, गुप्त ने, मौर्य ने, कुषाण ने या गुज-, गुजर प्रतिहार ने। तो क्या आंसर आएगा? तो गुप्त वंशों ने, वंशजों ने इसे लगाया था। कैसी लग रही है मैराथन क्लास? शेयर कर दो बेटा, शेयर तो करो। अब कैसी लग रही है? किस शासक की उपलब्धियों को इलाहाबाद स्तंभ लेख में उत्कीर्ण किया गया? चंद्रगुप्त मौर्य, समुद्रगुप्त, विक्रमादित्य या Sikandar Gupta? A B C D चार ऑप्शंस हैं, जल्दी से कमेंट करिए। तो करेक्ट आंसर is Samudragupta. अपना आंसर देख के बस आंसर देते जाइए। कल्पना, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। विशाल डोगरा, अखिल डोगरा, एचपी ट्रिक्स, आशीष राणा, बहुत बढ़िया। आर्यभट्ट वो ब्राह्मीरी किसके समकालीन थे? गुप्त, चोल, मौर्य या मुगल वंश? तो करेक्ट आंसर इज गुप्त वंश। तो जल्दी से जल्दी कमेंट करते रहो बेटा। अगला सवाल आपके सामने आ चुका है, गुप्त राजवंश किसके लिए प्रसिद्ध है? कला एवं स्थापत्य, साम्राज्यवाद, राजस्व और भूमि सुधार, साहित्यकारों के संरक्षण के लिए। तो इसका आंसर है कला और स्थापत्य के लिए। गुप्त वंश की स्थापना किसने की? गुप्त वंश की स्थापना किसने की? तो गुप्त वंश की स्थापना जो है वो श्री गुप्त ने की। अगला सवाल, फाह्यान चीनी यात्री जो है किसके शासनकाल में भारत आया? समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त, चंद्रगुप्त द्वितीय और प्रथम और हर्षवर्धन। तो आंसर इज, आंसर क्या होगा? आंसर क्या होगा? आंसर बताएं बेटा, आंसर बताएं, आंसर बताएं। तो इसका आंसर है चंद्रगुप्त द्वितीय, यानी कि विक्रमादित्य के काल में आया था। बहुत बढ़िया, बी ऑप्शन के साथ जितने जा रहे हैं, अमित राणा, अखिल डोगरा, रविंदर, आशीष, दीक्षा कुमारी, अभिषेक शर्मा चौधरी, आकाश चौधरी, कल्पना, अमित राणा, अखिल, निखिल वारी, आशीष चौधरी, Harsh, Ravinder, Baljeet, HP tricks, Sunil and Ashish Chaudhary. बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, सभी कमेंट करते रहो, शेयर कर दीजिए, शेयर कर दो बेटा। नेक्स्ट आता है, भारतीय नेपोलियन किसे कहते हैं? चंद्रगुप्त मौर्य, समुद्र, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य, समुद्रगुप्त या हर्षवर्धन। तो इसका करेक्ट ऑप्शन आ जाएगा आपका समुद्रगुप्त। समुद्रगुप्त को भारतीय नेपोलियन की परिभाषा या नाम दिया गया है। किस वंश के शासन को भारतीय इतिहास का स्वर्ण युग कहा जाता है? यानी कि मौर्य वंश, कुषाण, सातवाहन, गुप्त वंश। तो इसका आंसर आएगा गुप्त वंश। कमेंट करते रहिएगा, 50 क्वेश्चन मेरे साथ होंगे, अगले 50 जो हैं वो मुनीष शर्मा के साथ स्टार्ट होंगे। तो प्रिंस चौधरी जल्दी से आंसर दिया करो बेटा, बहुत बढ़िया बेटा प्रिंस।
आप तो प्रिंस हो तो सबको से पहले आपका जवाब आएगा। तो किस दक्षिणी, दक्षिण भारतीय शासक ने हर्षवर्धन नर्मदा नदी के किनारे पराजित किया था? तो करेक्ट आंसर is Pulakeshin द्वितीय को। नेक्स्ट आ गया, हर्षवर्धन के साम्राज्य की राजधानी कहाँ थी? कन्नौज, थानेसर, दिल्ली, अजमेर। तो कन्नौज जो है वो हर्षवर्धन की राजधानी थी। ये दैट्स इसका बहुत बढ़िया आंसर रहेगा। चीन की प्रसिद्ध धार्मिक विद्वान हेनसांग किसके शासनकाल में भारत आया? हर्षवर्धन के शासनकाल में आया था बेटा। देखिए आंसर जब भी पेपर में देना तो आप जल्दी जल्दी दीजिया करो। एचपी ट्रिक्स बहुत बढ़िया, D D D D D के साथ जा रहे हैं। बाण भट्ट किस राजा के दरबारी विद्वान थे? चंद्रगुप्त द्वितीय, समुद्रगुप्त, धर्मपाल या हर्षवर्धन? तो आंसर है हर्षवर्धन। लास्ट अंतिम क्वेश्चन मेरे द्वारा, कोणार्क उड़ीसा का सूर्य मंदिर जो है वो किसने बनवाया था? तो सूर्य मंदिर जो है वो नरसिंह द्वितीय प्रथम ने बनवाया था। अगले सवाल मुनीश की आवाज में।
सो नेक्स्ट वन है आपका, किस वंश के शासक ने श्रीलंका पर आक्रमण किया था? ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, पांड्य ने, चालुक्य ने, चोल ने या फिर राष्ट्रकूटों ने। तो इसका जो करेक्ट आंसर रहेगा वो है आपका option number C, Chola. So next one है आपका, कांची में प्रसिद्ध कैलाशनाथ मंदिर का निर्माण किसने किया था? जो कांची में आपका कैलाशनाथ मंदिर है उसका निर्माण किसने किया था? महेंद्र वन, नरसिंह बर्मन ने, नंदी बर्मन ने या फिर दंती बर्मन ने। तो करेक्ट ऑप्शन जो इसका रहेगा वो है आपका ऑप्शन बी, नरसिंह बर्मन ने। नेक्स्ट वन है, निम्न में राजवंश व शासन क्षेत्र में कौन सा युग्म गलत है? आपको बताना है कि इसमें कौन सा आपका ऑप्शन जो है वो गलत है, जो बिल्कुल मैच नहीं करता है। सो चालुक्य, बादामी, कल्याणी बेगी, पांड्य मदुरई, चोल दक्षिण भारत या ऑप्शन डी है पल्लव उड़ीसा। तो करेक्ट ऑप्शन इसका रहेगा option number D, Pallava Odisha. Next one है, तंजोर के शिव मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? आपको बताना है कि तंजोर का जो शिव मंदिर है उसका निर्माण किसने करवाया था? चोलों ने, पल्लवों ने, पांडवों ने या फिर राष्ट्रकूटों ने? तो करेक्ट ऑप्शन रहेगा चोलों ने। नेक्स्ट वन है, राष्ट्रकूट साम्राज्य का प्रवर्तक कौन था? दांती दुर्गा, अमोघ वंश, गोविंद या फिर इंद्र। तो करेक्ट ऑप्शन इसका है दांती दुर्गा, जिसको दंडी के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट वन है, चोल राजाओं ने किस धर्म को संरक्षण प्रदान किया था? जो चोल के राजा थे उन्होंने किस धर्म को संरक्षण दिया हुआ था? जैन धर्म, बौद्ध धर्म, शैव धर्म, वैष्णव धर्म। जल्दी से कमेंट करके बताएं कि कौन सा इसका करेक्ट ऑप्शन रहेगा। सो चोल राजाओं के द्वारा शैव धर्म को संरक्षण प्रदान किया गया था। नेक्स्ट वन है, चोलों ने किस क्षेत्र पर शासन किया था? तो चोलों के द्वारा कौन से क्षेत्र पर शासन किया गया था? मालाबार, तंजोर, सीलोन या फिर मैसूर। तो करेक्ट ऑप्शन जो इसका रहेगा वो है आपका ऑप्शन बी, तंजोर पर। नेक्स्ट वन है, पूर्वी चालुक्यों की राजधानी क्या थी? वातापी, बेगी, नागार्जुन कोंडा या फिर अमरावती। तो जल्दी से इसका आंसर बताएं। बेगी जो है वो इसका करेक्ट ऑप्शन रहेगा। सो, सभी के आंसर यहाँ पे ऑलमोस्ट करेक्ट हैं। रविंद्र कुमार, बलजीत, आशीष चौधरी, कल्पना, अखिल, अभिषेक शर्मा, सबका आंसर यहाँ पे करेक्ट आया है। नेक्स्ट वन क्वेश्चन है हमारा, मध्यकालीन युग में निर्मित लिंगराज मंदिर स्थित है, ये कहाँ पे है ये आपको बताना है। लिंगराज मंदिर जो है उसका निर्माण मध्यकालीन युग में किया गया था। सो, बताना है कि आपको कहाँ पे ये स्थित है, भुवनेश्वर में, खजुराहो में, मदुरई में या फिर माउंट आबू में। करेक्ट ऑप्शन रहेगा भुवनेश्वर में। नेक्स्ट वन है, आपको यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन बताना है कि कौन सा आपका बिल्कुल सही मैच करता है। विक्रमी संवत की स्थापना यहाँ पे आपको बतानी है, शक संवत की स्थापना, हिजरी संवत की स्थापना या फिर फाह्यान कब भारत आया था। तो कौन सा ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट बनता है वो आपको यहाँ पे बताना है। डायरेक्ट आपके जो हैं वो चार क्वेश्चन यहाँ से बन सकते हैं। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन रहेगा वो है ऑप्शन नंबर बी, जिसका ए ऑप्शन जो है वो आपका जाएगा थर्ड के साथ। विक्रमी संवत की स्थापना जो है वो हुई थी 57 ईस्वी में। उसके बाद ऑप्शन बी था इसका शक संवत की स्थापना कब हुई थी, तो उसकी हुई थी 78 में। उसके बाद हिजरी संवत की स्थापना जो है वो हुई थी हमारी 622 ईस्वी में। और लास्ट हमारा बचा फाह्यान भारत कब आया था, तो ये आया था 405 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत में शुद्ध सोने के सिक्के सबसे पहले किसने चलाए थे? गुप्त वंश, कुषाण वंश, मौर्य वंश या फिर मगध साम्राज्य ने? तो इसका करेक्ट ऑप्शन आपका आना चाहिए कि भारत में सबसे पहले सोने के सिक्के किस वंश के द्वारा चलाए गए थे, तो कुषाण वंश के द्वारा जो है ये चलाए गए थे। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट वन है, यादव शासकों की राजधानी क्या थी? द्वार समुद्र, वारंगल, कल्याणी या फिर देवगिरी। तो करेक्ट ऑप्शन रहेगा इसका देवगिरी। कमेंट आपके साथ साथ में आने चाहिए क्वेश्चन के। नेक्स्ट वन है तराइन के द्वितीय युद्ध जो कि आपका हुआ था ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में, मैं किसने किसको पराजित किया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हिस्ट्री का काफ़ी बार पूछा गया है। पृथ्वीराज चौहान ने मोहम्मद गोरी को हराया था। ऑप्शन बी है महमूद गजनबी ने पृथ्वीराज को हराया था। ऑप्शन सी है पृथ्वीराज ने महमूद गजनी को हराया, या ऑप्शन डी है आपका मोहम्मद गोरी ने पृथ्वीराज को हराया था। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन रहा वो है आपका option number D, Mohammad Ghori ने पृथ्वीराज को हराया था और तराइन का द्वितीय युद्ध हुआ था ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में। नेक्स्ट वन है मोहम्मद गोरी कहाँ का शासक था? पेरिस, इराक, अफगानिस्तान या फिर ईरान। तो मोहम्मद गोरी जो है ये शासक था अफगानिस्तान का। ऑप्शन सी बिल्कुल सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट वन है निम्नलिखित में से कौन सा त्यौहार पैगंबर मोहम्मद के जन्म दिवस पर मनाया जाता है? ईद उल जुहा, मुहर्रम, ईद उल फितर या फिर ईद उल मिलाद। तो मोहम्मद, पैगंबर मोहम्मद के जन्म दिवस पर जो है ईद उल मिलाद दिवस जो है वो मनाया जाता है। त्यौहार इनके जन्म दिवस पर ये मनाया जाता है। नेक्स्ट वन है निम्न में से किसने भारत पर सबसे पहला आक्रमण किया था? अफगानी, अरबी, तुर्क या फिर मुगलों के द्वारा। तो इसका करेक्ट ऑप्शन रहेगा अरबियों के द्वारा सबसे पहले भारत पर आक्रमण किया गया था। नेक्स्ट वन है पहला मुसलमान अरब आक्रमण आक्रम आक्रमणकारी 712 ईस्वी में कौन आया था? महमूद गजनबी, मोहम्मद गोरी, मोहम्मद बिन कासिम या फिर बाबर। तो ऐसा पहला कौन सा मुसलमान था जो आक्रमण आक्रमणकारी 712 ईस्वी में आया था? तो उसका नाम था Mohammad bin Qasim. Option C correct answer इसका रहेगा। नेक्स्ट वन है गुलाम वंश का संस्थापक कौन था? मोहम्मद गोरी, अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद बिन तुगलक या फिर कुतुबुद्दीन ऐबक। तो इसका करेक्ट आंसर रहने वाला है option number D Qutubuddin Aibak. Next one है भारत में सूफी संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, शेख निजामुद्दीन औलिया, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती या फिर शेख नसीरुद्दीन मोहम्मद। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए, तो इसका करेक्ट आंसर रहेगा option number C Khwaja Moinuddin Chishti. Next one है प्रसिद्ध फारसी त्योहार नौरोज का परिवर्तन किसने किया था? अलाउद्दीन खिलजी ने, इल्तुतमिश ने, फिरोज तुगलक ने या फिर बलबन ने? तो करेक्ट ऑप्शन इसका जो रहेगा वो है आपका option number D Balban. Next one most important question, काफी बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, रजिया सुल्तान किसकी बेटी थी? इल्तुतमिश की, कुतुबुद्दीन ऐबक की, नसीरुद्दीन की या फिर बलबन की? तो करेक्ट आंसर इसका है इल्तुतमिश की। रजिया सुल्तान जो है वो इल्तुतमिश की बेटी थी। नेक्स्ट वन, तैमूर ने दिल्ली पर अधिकार कब किया था? आपको बताना है यहाँ पे 19 जनवरी 1400 ईस्वी में, 18 दिसंबर तेरह सौ अठानवे ईस्वी में, 1404 ईस्वी में या फिर 1305 ईस्वी में। तो करेक्ट आंसर इसका रहने वाला है ऑप्शन नंबर बी 18 दिसंबर तेरह सौ अठानवे ईस्वी में। सो आशीष चौधरी, अखिल डोगरा, निखिल बालिया, चौधरी जी, सबके आंसर यहाँ पे आए हैं। हर्ष, सतेंद्रा देवी, अनुपमा, सब, सबका आंसर यहाँ पे आया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, तैमूर के आक्रमण के समय दिल्ली का शासक कौन था? फिरोज शाह तुगलक, सिकंदर लोधी, नसीरुद्दीन लोधी या फिर सुल्तान महमूद। तो ऑप्शन डी सुल्तान महमूद इसका करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट वन है, तुगलक वंश की स्थापना किसने की थी? हिस्ट्री से रिलेटेड हमारे क्वेश्चन चले हैं जिसमें आपकी सारी की सारी हिस्ट्री जो है वो कवर कर दी जाएगी। तुगलक वंश की स्थापना किसने की थी? गाजी तुगलक, मोहम्मद तुगलक, फिरोज तुगलक या फिर तैमूर लंग। तो ऑप्शन ए गाजी तुगलक जो है वो इसका करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट वन है, निम्नलिखित में से विजयनगर राज्य का प्रथम राजवंश कौन था? होयसाल, संगमा, सालुबा या फिर तुलुबा। तो करेक्ट आंसर इसका रहेगा हमारा सगमा। नेक्स्ट वन है, विजयनगर का वर्तमान नाम क्या है या फिर विजयनगर साम्राज्य के अवशेष क्या हैं? तो विजयनगर का वर्तमान नाम क्या है, मतलब कि विजयनगर को आज हम किस नाम से जानते हैं? हम्पी जो कि कर्नाटक में है। नेक्स्ट वन हुबली, चंद्रगिरी या फिर मंगलोर। तो करेक्ट आंसर इसका रहने वाला है ऑप्शन नंबर ए हम्पी। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि हम्पी जो है ये हमारी करेंसी के किस नोट के पीछे छपा है, इसका आंसर भी आपको बताना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और हम्पी का अगर पुराने नाम की बात करें तो वो है हमारा विजयनगर, जिसको आज हम हम्पी के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट वन है, विजयनगर साम्राज्य का पतन किस लड़ाई के कारण हुआ था? तालीकोटा, रायचूर, मुदगल या फिर दीवानी। तो करेक्ट ऑप्शन जो इसका रहने वाला है वो है ऑप्शन नंबर ए तालीकोटा। जल्दी से कमेंट बॉक्स में अपना आंसर ज़रूर दें। नेक्स्ट वन, हरिहर और बुक्का ने भार, दक्षिण भारत में एक राज्य की स्थापना की जो बाद में विजयनगर साम्राज्य बना। उस समय दिल्ली का सुल्तान कौन था? आपको बताना है जलालुद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद बिन तुगलक या फिर फिरोज शाह तुगलक। तो option number C Mohammad bin Tughlaq इसका करेक्ट ऑप्शन रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके लिए, बाबर मूल रूप से कहाँ का निवासी था? फरगना, खीवा, खुरासान या फिर सिस्तान का? तो इसका जो करेक्ट आंसर रहने वाला है वो है फर, Fergana. Next one most important, Panipat की पहली लड़ाई कब लड़ी गई थी? 1526 में, 1556 में, सतारह में या फिर 1761 में? जल्दी से इसका आंसर बताएँ। 1526 में पानीपत की पहली लड़ाई लड़ी गई थी। राकेश कुमार का आंसर बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट वन है, निम्न में से कौन सा अकबर से संबंधित है? दीन ए इलाही, इबादत खाना, फतेहपुर सीकरी या फिर पानीपत का प्रथम युद्ध। ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, कौन सा इसका ऑप्शन रहने वाला है? दीन ए इलाही, इबादत खाना या फिर दीन ए इलाही, फतेहपुर सीकरी या फिर ये तीनों या फिर पानीपत का प्रथम युद्ध। तो करेक्ट ऑप्शन जो इसका रहेगा वो है ऑप्शन नंबर सी, जिसमें है आपका दीन ए इलाही, इबादत खाना और फतेहपुर सीकरी, ये सभी के सभी अकबर से संबंधित हैं और पानीपत का पहला युद्ध अकबर से संबंधित नहीं है। नेक्स्ट वन है, फतेहपुर सीकरी का बुलंद दरवाजा किसने बनाया था? अकबर ने, शाहजहां ने, जहांगीर ने या फिर हुमायूं ने? तो फतेहपुर सीकरी का बुलंद दरवाजा जो है वो अकबर ने बनाया था। ऑप्शन ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके लिए, पंद्रह सौ बासी ईस्वी में दीन ए इलाही की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? बाबर के द्वारा, अकबर ने की थी, हुमायूं ने या फिर जहांगीर ने? ऑप्शन बी अकबर इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर रहेगा। आपको जो क्वेश्चन है वो आपको सुनने हैं, नोट्स की फॉर्म में आपको सुनते रहना है ताकि आपकी प्रैक्टिस जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे तरीके से हो सके। नेक्स्ट वन है, हल्दी घाटी का युद्ध जो है वो पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में हुआ था। उसमें महाराणा प्रताप के विरुद्ध अकबर की सेना का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया था? राजा टोडरमल, राजा मानसिंह, राजा बिहारीमल या फिर राजा भगवान दास के द्वारा? तो करेक्ट ऑप्शन इसका रहेगा राजा मानसिंह। नेक्स्ट वन है, फतेहपुर सीकरी का पंच महल किसके द्वारा बनाया गया था? अकबर, शाहजहां, जहांगीर या फिर हुमायूं? तो करेक्ट ऑप्शन इसका रहेगा अकबर। अकबर के द्वारा फतेहपुर सीकरी का पंच महल बनाया गया था। नेक्स्ट वन है, किस शासक ने अपनी राजधानी दिल्ली से आगरा बनाई व आगरा शहर की भी स्थापना की गई? ऐसा कौन सा शासक है जिसने अपनी राजधानी दिल्ली से चेंज करके आगरा बनाई गई और उसी के द्वारा आगरा शहर की स्थापना भी की गई? अकबर, बाबर, सिकंदर लोधी या फिर इब्राहिम लोधी? तो करेक्ट ऑप्शन इसका रहेगा सिकंदर लोधी। नेक्स्ट वन है, किस मुगल शासक ने अपनी राजधानी आगरा से दिल्ली बनाई? अकबर, शाहजहां, जहांगीर या फिर औरंगजेब? तो करेक्ट ऑप्शन इसका रहने वाला है option number B Shahjahan. Correct है इसका option B Shahjahan. Next one है, चेतक किस राजा के घोड़े का नाम था? काफी बार एग्जाम में पूछा गया है, Army के एग्जाम में। शिवाजी, टीपू सुल्तान, उमेद सिंह या फिर महाराणा प्रताप। जल्दी से इसका आंसर करें कि चेतक किस राजा के घोड़े का नाम था? शिवाजी, टीपू सुल्तान, उमेद सिंह या फिर महाराणा प्रताप। तो करेक्ट आंसर इसका रहने वाला है महाराणा प्रताप। नेक्स्ट वन है, बाबर ने प्रथम बार किस युद्ध में तोपखाने का उपयोग किया था? काबुल का युद्ध, पानीपत का युद्ध, भैरा का युद्ध या फिर सियालकोट का युद्ध। सो जल्दी से अपना आंसर यहाँ पे बताएं। बाबर ने पहली बार किस युद्ध में तोपखाने का उपयोग किया था? तो करेक्ट आंसर इसका रहने वाला है पानीपत का युद्ध जो लड़ा गया था 1526 ईस्वी में। नेक्स्ट वन, ताजमहल का डिजाइनर कौन था? शाहजहां, उस्ताद ईशा, खि-, खिजर खां या फिर खुर्रम। जल्दी से इसका आंसर बताएं। तो करेक्ट आंसर इसका रहेगा वो है हमारा उस्ताद ईशा, जिसने ताजमहल का डिजाइन किया था। नेक्स्ट वन है, निम्न में से कौन सी इमारत शाहजहां ने नहीं बनवाई? चार ऑप्शन आपके सामने हैं, आपको बताना है कि इसमें से कौन सी ऐसी इमारत है जिसको शाहजहां के द्वारा नहीं बनाया गया है। ताजमहल, दिल्ली का लाल किला, दिल्ली का, अ, दिल्ली की जामा मस्जिद या फिर बुलंद दरवाजा। तो करेक्ट ऑप्शन इसका रहेगा वो है आपका बुलंद दरवाजा शाहजहां के द्वारा नहीं बनाया गया। नेक्स्ट वन है, शाहजहां द्वारा निर्मित तख्ते ताउस व प्रसिद्ध कोहिनूर हीरा कौन सा मुस्लिम आक्रमणी लूट कर ले गया था? अजमत शाह अब्दाली, नादिर शाह, चंगेज खां या फिर तैमूर लंग। तो इसका करेक्ट आंसर है वो है option number B Nadir Shah, जिसने सत्रह सौ उनतालीस ईस्वी में वहाँ के कोहिनूर हीरे को लूटा था। नेक्स्ट वन, बाबरनामा जो बाबर की आत्मकथा है ये किस भाषा में लिखी गई थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चीनी भाषा, रूसी भाषा, तुर्की भाषा या फिर फारसी भाषा? तो करेक्ट आंसर इसका रहेगा वो है ऑप्शन नंबर सी, तुर्की भाषा में बाबरनामा जो है उसमें बाबर की आत्मकथा लिखी गई थी। नेक्स्ट वन, सती प्रथा की भर्त्सना करने वाला मुगल सम्राट कौन था? बाबर, हुमायूं, अकबर या फिर जहांगीर? सो, जल्दी से इसका आंसर करें कि सती प्रथा को खत्म करने वाला मुगल सम्राट कौन था? बाबर, हुमायूं, अकबर या फिर जहांगीर? करेक्ट ऑप्शन इसका है अकबर। नेक्स्ट वन है, किस युद्ध में भारत में मुगल राज्य की नींव पड़ी? प्लासी का युद्ध, तालीकोट का युद्ध, पानीपत का प्रथम युद्ध या फिर हल्दी घाटी का युद्ध? जल्दी से इसका आंसर करें। ऑप्शन सी जो है वो करेक्ट आंसर है, पानीपत का प्रथम युद्ध जिसको लड़ा गया था 1526 ईस्वी में। नेक्स्ट वन है, मुगल वंश का अंतिम राजा कौन था? बहादुर शाह जफर, बाबर, नसीरुद्दीन या फिर इनमें से कोई नहीं? आपको बताना है मुगल वंश का अंतिम राजा कौन सा था, तो उसका नाम था बहादुर शाह जफर। ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट वन है, ग्रांड ट्रंक मार्ग जो कि कलकत्ता से पेशावर में है, उसका निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? अकबर, शेर शाह सूरी, अलाउद्दीन खिलजी या फिर बाबर के द्वारा? तो करेक्ट आंसर इसका रहेगा शेर शाह सूरी। नेक्स्ट वन है, शिवाजी ने 16 जून 1674 को ताज ग्रहण करके कौन सी उपाधि धारण की थी? चक्रवर्ती सम्राट, छत्रपति, सुल्तान या फिर राजाओं का राजा? तो शिवाजी को कौन सी उपाधि से सम्मानित किया गया था ये आपको बताना है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इनको जो है वो छत्रपति शिवाजी के नाम से जो है वो जाना जाता है। नेक्स्ट वन है, शिवाजी ने 1674 में अपनी राजधानी कहाँ पे बनाई थी? कटारगढ़, राजगढ़, पुरंदर या फिर संगोली में? तो करेक्ट आंसर इसका रहेगा ऑप्शन बी, राजगढ़ में शिवाजी के द्वारा राजधानी बनाई गई थी। नेक्स्ट वन है, शिवाजी के मंत्रिमंडल में प्रधानमंत्री क्या कहलाता था? पेशवा, सचिव, मंत्री या फिर सामंत? तो ऑप्शन जो इसका रहने वाला है वो है ऑप्शन नंबर ए, जो कि है हमारा पेशवा। सो
तो आपको कैसे लग रहे हैं कि आज का जीके जो चल रहा है वो कैसा चल रहा है, कमेंट करके ज़रूर मुझे बताएं। तो 100 सवालों तक पहुंच गए हैं मित्रों। 100 सवाल बहुत ज़्यादा होते हैं, हम 100 सवालों पर पहुंच गए हैं। तो 100 सवालों में आप ये बताएं कि आपके कितने सवालों के आंसर सही थे। अब कमेंट करें भैया, सामने आपके बैठा हूँ, कमेंट करिए, साथ में हमें बताएं कि आपको क्वेश्चंस कैसे लग रहे हैं, फास्ट हैं, स्लो हैं, कमेंट करिए, अभी कमेंट कर दीजिए क्या करना चाहिए हमें। 25 जुलाई की तारीख है, साथ में आ गई है। अब बताएं हम कितने क्वेश्चंस लेके आए। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा राकेश, बहुत खूब जनाब, 100। अच्छा, आप सबके 100 हैं, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया। 15 जुलाई 2010 सभी को पसंद आ रहा है ना भैया? आगे हम कंटिन्यू करेंगे। ये जीके का महायुद्ध है, देखें कि कौन कितना रखता है दम। तो देखें, और हम आगे कंटिन्यू कर रहे हैं। 100 के आगे 101, तो 101 का सवाल है ये। तो 101 बोलता है, सिखों के दसवें और अंतिम गुरु कौन थे? गुरु नानक देव, गुरु अर्जुन देव, गुरु गोविंद सिंह, गुरु, गुरु हरगोविंद सिंह। गुरु, तो answer is C option, Guru Gobind Singh. Guru Gobind Singh का जन्म कहाँ हुआ? पटना, बिहार, तलवंडी, यानी कि ये आपका पंजाब में आ रहा है, आनंद साहब या नांदेड़। तो जल्दी से कमेंट करिए, कमेंट करिए। तो पटना बिहार जो है वो इसका सही आंसर है। अगला सवाल, भारत में सबसे पहले अपना मुद्रा का नाम रुपया किसने रखा? Akbar, Alauddin Khilji, Sher Shah Suri, East India Company. तो आपका आंसर आएगा शेरशाह सूरी, जिसने जीटी रोड बनवाया था। सिख धर्म के संस्थापक कौन थे और उनके वो प्रथम गुरु भी थे? गुरु नानक देव, गुरु गोविंद सिंह, गुरु अमरदास या तेज बहादुर। तो जल्दी से अपना कमेंट करें बेटा, कमेंट करें। गुरु नानक देव।
आदि ग्रंथ पुस्तक के पुस्तक स्थित संबंधित है, यानी कि किससे संबंधित है? आदि ग्रंथ पुस्तक, जैन, सिख धर्म, बौद्ध धर्म, हिंदू। जल्दी से कमेंट करिए, कमेंट करिए। तो सिख धर्म से संबंधित है। 577 में अमृतसर की स्थापना किसने की? अमृतसर गुरु अर्जुन देव, गुरु रामदास, गुरु अंगदेव, गुरु तेज बहादुर को गुरु रामदास ने की थी। गुरु रामदास ने इसकी स्थापना की थी। किसकी? अमृतसर की। इसीलिए अमृतसर के जो हवाई अड्डे का नाम भी गुरु रामदास अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है भैया। गुरु नानक देव का जन्म कहाँ हुआ? पटना, नांदेड़, तलवंडी या आनंद आनंदपुर? तो आंसर है आपका तलवंडी, पंजाब। नेक्स्ट अगला आ जाता है गुरु गोविंद सिंह की हत्या गुल खान पठान ने कहां पर की थी? पटना, अमृतसर, नांदेड़, महाराष्ट्र या लाहौर? तो आंसर आ गया है आपका नांदेड़, महाराष्ट्र में जो है उनकी हत्या गुल खान पठान ने की थी गुरु गोविंद सिंह की। निम्न में से किसे जाटों के प्लेटो के रूप में जाना जाता है? Gokul, Surajmal, Badan Singh, Kapoor Singh, A B C D, चार ऑप्शन। तो करेक्ट आंसर is Surajmal. Khajuraho का जो मंदिर है मध्य प्रदेश में, ये किन शासकों ने बनवाया था? परमार, चंदेल, प्रतिहार या चौहान? तो आंसर इज चंदेल शासकों ने बनवाया था। स्वर्ण मंदिर कहाँ स्थित है? अमृतसर, कपूरथला, लाहौर, पठानकोट। तो आंसर इज अमृतसर। जल्दी से स्पीड में भैया, स्पीड में अपनी सभी स्पीड बनाए रखें। हम इंतजार नहीं करेंगे, नौकरी किसी का इंतजार नहीं करती, नौकरी तो छीन कर लेनी पड़ती है भैया। भारत पहुंचने के लिए समुद्री मार्ग की खोज किसने की? Captain Cook, Copernicus, Kepler, Vasco da Gama. तो correct answer is Vasco da Gama, पहला समुद्री यात्री। और आपको मालूम है समुद्र पहला हमारा जो भारत का प्रवेश द्वार है वो भी मुंबई को, यानी कि गेटवे ऑफ इंडिया को ही कहते हैं। पानीपत का तीसरा युद्ध अहमद शाह अब्दाली व मराठों के बीच कब हुआ? पाँच सौ छपुंजा, पाँच सौ पंद्रह सौ छब्बीस, सतारह सौ इकसठ, सतारह सौ उनतालीस। तो करेक्ट आंसर इज सी सतारह सौ इकसठ। प्लासी का युद्ध तेईस जून सतारह सौ सतवंजा अंग्रेजों के विरुद्ध लड़ी गई? नवाब सिराजुद्दौला के साथ लड़ी गई, मीर जाफर, मीर कासिम या पेशवा? तो करेक्ट आंसर ए नवाब सिराजुद्दौला के साथ। आधुनिक काल में प्रथम यूरोपीय जिसने भारत के साथ व्यापार संबंध स्थापित किए थे उनका नाम था पुर्तगाली। यही तो आए थे जो हमारे देश को लूट के ले गए। प्रार्थना समाज की स्थापना किसने की? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रह रहा बेटा, सभी तैयारी करिए, Army में जाना है तो तैयारी करनी है, शेयर भी करना है भैया, शेयर तो कर दो, अब तो शेयर करो। आज तो हम 116 कहाँ, अभी तो शाम क्या रात भी होगी। एम जी रानडे, केशव चंद्र सेन, रामकृष्ण परमहंस, स्वामी दयानंद। स्वामी दयानंद। तो आंसर है प्रार्थना समाज की जो संस्थापक है वो केशव चंद्र सेन है। रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की? दयानंद सरस्वती, विवेकानंद, परमहंस या राजा राम मोहन राय? तो answer is Vivekananda. Madam H S S रूस के हैं ये। कर्नल एच एस अल्कोट ने अठारह सौ सतुंजा थियोफिजिकल सोसाइटी की स्थापना कहाँ की थी? तो आंसर है न्यूयॉर्क में। अगला है रानी लक्ष्मीबाई के घोड़े का नाम क्या था? चेतक, बादल, पवन या इनमें से कोई नहीं? तो आंसर इज पवन। प-, उनके घोड़े का क्या नाम था? पवन था। मैं सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि सभी जितने भी युवा हमारे साथ जुड़ रहे हैं, सभी युवाओं एक तो शेयर कर दीजिए और खुद की प्रैक्टिस के लिए ये आपके पास दिए गए क्वेश्चंस हैं, ना कि ये किताब से देखकर आप आंसर करें। मैं आपसे ये हाथ जोड़कर विनम्र प्रार्थना करता हूं कि आप अपने सवालों को, इन सवालों को बिना देखे आप कोशिश करें कि हमारे क्वेश्चन कितने ठीक होते हैं, बहुत बढ़िया रहेगा। पेस्को दिनेश कुमार। प्रथम टेलीग्राफ सुविधा अठारह सौ सतुंजा में डलहौजी यानी कि चंबा के कोलकाता में के मध्य कब शुरू की गई थी? टेलीग्राफ दिल्ली, आगरा, मुंबई में अहमदाबाद। क्या आंसर रहेगा? आंसर इज आगरा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किसने की? डफरिन, ए ओ ह्यूम, जॉर्ज यूरेल और दादा भाई नौरोजी। तो answer is A O Hume, A O Hume, B option. भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई? अठारह सौ अठवंजा, अठारह सौ अस्सी, अठारह सौ पचासी, उन्नीस सौ छह। तो आंसर इज अठारह भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम अधिवेशन कहाँ हुआ? पूना, मुंबई, कोलकाता या नागपुर? कोलकाता। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? भूमेश चंद्र बनर्जी, दादा भाई नौरोजी, बहरुद्दीन तैयबजी या जॉर्ज यूल? तो आंसर इज भूमेश चंद्र बनर्जी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? George Yule, Henry Cotton, Alfred Bell या विलियम बेड्रन? तो आंसर इज जॉर्ज यूल। बहुत ही बढ़िया आंसर सभी के आ रहे हैं। कमेंट करते रहो बेटा, स्पीड दे दो कमेंटों की, पता तो लग जाए भैया कितने आंसर आ जाएंगे हमारे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन था? बहदुर तायबतेजी, मोहम्मद अली जिन्ना, जिनको कायदे आजम कहते हैं मोहम्मद अली, मोहम्मद अली जिन्ना को, अब्दुल कलाम आज़ाद या सर सैयद अहमद अहमद सन इमाम। तो बहदुर तायबतेजी। मुस्लिम लीग की स्थापना 30 दिसंबर को कब हुई थी? किस वर्ष हुई थी? 1905, 1906, 8 या 1901? तो आंसर है मुस्लिम लीग की स्थापना 30 दिसंबर 1906 को हुई थी। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कांग्रेस के प्रथम महासचिव कौन थे? ए ओ ह्यूम, एनी बेसेंट, राजेंद्र प्रसाद या इनमें से कोई नहीं? तो आंसर है ए ओ ह्यूम। अठारह सौ सतवंजा के विद्रोह में लखनऊ का नेतृत्व में आगे बढ़ा कौन बढ़ा था? बेगम हजरत महल, तात्या टोपे, रानी लक्ष्मीबाई या नाना साहेब? तो आंसर इज बेगम हजरत महल। बहुत ही नाम इनका फेमस है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। 130 सवाल हो चुके दोस्तों, 130 बहुत ज्यादा होते हैं, मगर आज की रात आपके साथ। भारत का प्रथम वायसराय कौन था? Lord Dalhousie, Lord Canning, Lord Ripon, Lord Curzon. तो आंसर इज लॉर्ड कैनिंग। अगला सवाल, अलीगढ़ आंदोलन किसने शुरू किया था? मोहम्मद अली जिन्ना, सर सैयद अहमद खान, मोहम्मद इकबाल या जाकिर हुसैन? सर सैयद अहमद खान। अगला सवाल, चंपाती और कंबल का संबंध किसके साथ था? तो अठारह सौ सतवंजा के विद्रोह के साथ, कूका आंदोलन से, सामोसी विद्रोह से या उपयुक्त सभी। अठारह सौ के विद्रोह से किसके ने कहा स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है, ये मैं लेकर रहूँगा भैया? बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय, महात्मा गांधी, सरदार भगत सिंह। तो आंसर इज बाल गंगाधर तिलक। लाल बाल पाल के नाम से किसे जाना जाता है? बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय, बिपिन चंद्र पॉल या उपयुक्त सभी। तो इन तीनों को जाना जाता है। बहुत बढ़िया सवाल है ये, याद रखिएगा बेटा। असहयोग आंदोलन को 1922 में से स्थगित करने का कारण क्या था? भारत ने आंदोलनकारियों की मांगे न मान ली, मानी, मा, मांगे मान ली थी, लोग विनम्र हो गए थे चोरा चोरी कांड के कारण, या इससे अर्थव्यवस्था फैल गई थी? तो आंसर है चोरा चोरी कांड, क्योंकि थाने में ही सबको जला दिया था अंग्रेजों को, ये एक चोरा चोरी कांड था। असहयोग आंदोलन फिर वापस ले लिया महात्मा गांधी ने। ओके भैया, किसका विरोध करते हुए लाला लाजपत राय ने अपनी जान दे दी? साइमन कमीशन का कमीशन, कैबिनेट मिशन, क्रिप्स मिशन या चेम्सफोर्ड क्या? तो answer is go back Simon commission. 1927 में इसकी स्थापना हुई, 28 में ये भारत आया था। साइमन इसका जो है वो अध्यक्ष बने थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस दिन पूर्ण स्वराज दिवस यानी कि स्वतंत्रता के रूप में, स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया जाता है? 26 जनवरी 1930 को, 26 जनवरी 1950 को, 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, 15 अगस्त 1930 को। तो आंसर इज पूर्ण स्वराज दिवस कब मनाया जाता है? 26 जनवरी 1930 को। निम्न में से कौन सा विशेष रूप से सामाजिक कार्य से जुड़े थे? विनोबा भावे, महात्मा गांधी, एस के डे या जेपी नारायण। अपनी कमेंट करते रहो बेटा, स्पीड दो, स्पीड दो भैया, स्पीड दो, ये तो स्पीड की बारी है। तो आंसर है विनोबा भावे, और जो कि भूदान आंदोलन से जुड़े थे। ईश्वर चंद्र विद्यासागर किस क्षेत्र से जुड़े हुए थे? विधवा विवाह, सती प्रथा, बाल विवाह या बंगाल विभाजन। तो विधवा विवाह। भूदान आंदोलन की शुरुआत कहां से हुई? उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश, बिहार, हरियाणा। तो correct answer is Andhra Pradesh. अगला सवाल, प्रथम गोल मेज सम्मेलन 1930 में हुआ था, फिर दूसरा 31 में, तीसरा 32 में हुआ। 1930, 31, 32 प्रथम गोल मेज, द्वितीय 31 में, तृतीय 32 में हुआ था। याद रखिएगा मेरे भैया। तो कहाँ हुआ था, जगह का नाम बताइए। मुंबई, पेरिस, दिल्ली, लंदन। तो करेक्ट आंसर इज लंदन.
बांटो व राज करो की नीति किसने अपनाई? Lord Curzon, Lord Minto, Lord Dalhousie, Lord Basil ने। तो लॉर्ड कर्जन ने ये बांटो और राज करो की नीति अपनाई थी। जल्दी से कमेंट करते रहो। बहुत बढ़िया अमित चौधरी, निखिल चौधरी, अखिल डोगरा, राकेश, आशीष राणा, अनुपमा कपूर, सनिद्रा देवी, अखिल, बहुत बढ़िया। सभी के नाम लेना भी मुश्किल है। भारत में अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत किसने की? लॉर्ड कॉर्नवालिस ने, लॉर्ड डलहौजी ने, लॉर्ड कैनिंग ने या लॉर्ड विलियम बेंटिंक? तो answer is Lord William Bentinck ने जो है अंग्रेजी भाषा या शिक्षा की शुरुआत कर दी, नहीं तो आज तक तो हमने इंग्लिश ही नहीं पढ़नी थी। अगला, भारत की स्वतंत्रता के समय इंग्लैंड के में लेबर इंग्लैंड में लेबर पार्टी श्रमिक दल की सरकार थी, उस समय प्रधानमंत्री कौन था? माउंटबेटन, चर्चिल या एस्टली या लंथन हावला? तो answer is Clement Attlee. Tipu Sultan कहाँ के शासन थे? मैसूर, बे, बेलूर, हैब्लिड या श्रीरंगपट्टनम? मैसूर के ये शासक थे, सुल्तान थे टीपू सुल्तान। और हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन की स्थापना 1928 में कहाँ हुई? दिल्ली, लाहौर, अमृतसर या कानपुर? तो आंसर इज दिल्ली. केवल कांग्रेस के एक अधिवेशन जिसमें महात्मा गांधी ने 1924 में अध्यक्षता की थी वो कहाँ पे है? बेलगांव, मुंबई, सूरत या लाहौर? तो इसका आंसर बेलगांव। सविनय अवज्ञा आंदोलन के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? Lord Chelmsford, Lord Reading. तो इनका करेक्ट आंसर जो है वो लॉर्ड इरविन है। मैं अब से आपको ऑप्शंस नहीं बोलूंगा, मैं डायरेक्ट आंसर बोलूंगा, क्योंकि जब आप एग्जाम में जाए तो एग्जाम में जाने से पहले इस वीडियो को देख लें तो आपको आंसर ही याद हो जाएंगे। तो मैं अब आंसर ही बोलूंगा, ऑप्शंस नहीं बोलूंगा। 1875 में स्वामी दयानंद ने आर्य समाज की स्थापना कहां पर की थी? तो आंसर इज बंबई। राज्य विलय नीति निम्नलिखित में से किसने लागू की थी? लॉर्ड डलहौजी ने। भारत को ब्रिटेन की और संपत्ति के अब अपवहन का सिद्धांत प्रतिपादित किया था। तो करेक्ट आंसर दादा भाई नौरोजी।
बहुत बढ़िया, सभी आंसर दे रहे हैं। रोहित गुप्ता, बहुत बढ़िया बेटा, आंसर करते रहे, आंसर करते रहे। हम आपके आंसरों का जो है बेसब्री से इंतजार करते हैं। बंगाल एसोसिएट सोसाइटी के प्रवर्तक कौन थे? तो correct answer is sir William Jones. किसके प्रमुख प्रयास से सती प्रथा का उन्मूलन हुआ? तो आंसर is Raja Ram Mohan Roy. Bharat की स्वतंत्रता संग्राम में सिपाही विद्रोह निम्नलिखित में से किसने आरंभ किया या कहाँ हुआ? तो आंसर है मेरठ। निम्नलिखित युगों में से सुमिलित कौन सा नहीं है, यानी कि कौन सा गलत है? लॉर्ड बेलेजी सहायक संधि से थे, लॉर्ड डलहौजी राज विलय नीति से थे, लॉर्ड रिपन जो थे वो इससे नहीं जुड़े हैं, ये गलत ऑप्शन है। और लॉर्ड कर्जन जो है वो बंगाल विभाजन से जुड़े थे। ये तीनों ऑप्शंस आप याद रखिए। लॉर्ड रिपन जो है वो गलत सवाल है। गदर पार्टी के प्रमुख नेता कौन थे? तो लाला हरदयाल, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट। सन 1905 में बंगाल विभाजन के समय वायसराय कौन था? तो आंसर इज लॉर्ड कर्जन. देखिए कैसा चल रहा है क्वेश्चन। एनी बेसेंट और लोकमान्य तिलक द्वारा चलाए गए आंदोलनों का नाम क्या था? Home rule. 13 अप्रैल 1919 को जलियांवाला बाग हत्याकांड जो है जनरल डायर ने करवाया था, वो कहां पर करवाया था? तो आंसर इज अमृतसर. तो कैसे हैं आज के सवाल। भारत की राजधानी कोलकाता से लॉर्ड हार्डिंग द्वारा स्थानांतरित कब की गई थी? तो करेक्ट आंसर इज 1912। महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन किस वर्ष शुरू किया? तो 1920। और साथ में चोरा चोरी कांड होने के कारण 1922 में इसको वापस ले लिया गया था। गांधी जी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन यानी कि दांडी मार्च कब शुरू किया? तो, तो ये किया था 12 मार्च 1930 को। दांडी यात्रा कहाँ से शुरू की गई? अहमदाबाद के साबरमती आश्रम से। महाराष्ट्र में गणेश उत्सव किसने शुरू किया था? तो बाल गंगाधर तिलक ने शुरू किया था। वायसराय भारत में किसका प्रतिनिधित्व करता था? तो आंसर इज ब्रिटिश सिंहासन का। किस कानून को तोड़ने के लिए गांधी जी ने 1930 में दांडी मार्च किया? तो आंसर इज नमक कानून को तोड़ने के लिए चले गए थे।
महात्मा गांधी जी को बापू की उपाधि किसने दी? सुभाष चंद्र बोस ने। महात्मा गांधी को महात्मा किसने कहा? रविंद्रनाथ टैगोर ने। कस्तूरबा गांधी की मृत्यु कहाँ हुई थी? आगा खां महल, पुणे। काकोरी डकैती घटना के नायक कौन थे? तो आंसर is Ram Prasad Bismil. बस साथ में बने रहिए, कमेंट करते रहिए, कमेंट की नहीं भैया रुकने चाहिए। कांग्रेस का त्याग करने के पश्चात उन सन उन्नीस सौ उनतालीस में सुभाष चंद्र बोस ने अपनी पार्टी की स्थापना की, जिसका क्या नाम था? तो उसका नाम था फॉरवर्ड ब्लॉक। मोहम्मद अली जिन्ना ने पाकिस्तान की सीधी संधि मांग मुस्लिम लीग अधिवेशन 1940 में रखी, वो कहां पर आयोजित किया गया था? तो आंसर इज लाहौर, क्योंकि वो तेज था ना, पाकिस्तान में ही रखना चाहता सब कुछ। भारतीय राष्ट्रीय सेना यानी कि आजाद हिंद फौज ने द्वितीय विश्व युद्ध में किसके विरुद्ध लड़ाई की थी भैया? तो ग्रेट ब्रिटेन। तो ग्रेट ब्रिटेन के विरुद्ध जो है उन्होंने लड़ाई की थी। जल्दी से जल्दी आंसर करते रहो, स्पीड खींच दो भैया। महात्मा गांधी की मृत्यु कब और कहां हुई? नथुराम गोडसे ने मार दिया था। कब मारा था जी? 30 जनवरी 1948 को दिल्ली में टपका दिया था भैया, मार दिया था, उनकी हत्या कर दी थी। मोहम्मद इक, अच्छा इकबाल इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया? तो इसका आंसर है मोहम्मद इकबाल। आंसर ही बोल दिया यार। भारत छोड़ो आंदोलन कब शुरू हुआ? तो 1942 में हुआ। तभी उन्होंने बोल दिया करो और मरो, जो मर्जी करो भैया, आजाद होना है तो करो। विश्व का सबसे ऊंचा युद्ध स्थल कौन सा है? सियाचिन। शेर ए पंजाब किसे कहते हैं? लाला लाजपत राय को। खिलाफत आंदोलन किससे जोड़कर देखा जाता है? हिंदू मुस्लिम एकता से। जल्दी से कमेंट करते रहो, कमेंट करते रहो। दीन बंधु किसे कहा जाता है? तो दीन बंधु जो है वो सी एफ एंड्रूज को कहा जाता है। चोल साम्राज्य का अंत किसने किया? तो चोल साम्राज्य का अंत जो है वो यहाँ पर ऑप्शन नहीं है, इनमें से कोई नहीं। स्वराज पार्टी का गठन कब हुआ? तो आंसर इज 1923। आजाद हिंद फौज का गठन कब हुआ? 1943।
यहाँ पर नोट भी दिया गया है, आप इस नोट को भी एक बार पढ़ लीजिएगा कि आज़ाद हिंद फौज का गठन कैप्टन मोहन सिंह ने सिंगापुर के में 1942 में किया, परंतु सुभाष चंद्र बोस ने इसका 1943 में अपने अधिकार से में लेकर पूर्ण गठन किया था। याद रखिएगा कि कैप्टन मोहन सिंह ने जो है आज़ाद हिंद फौज का गठन किया था। बाद में जो प्रसिद्धि मिली थी वो मिली थी आज़ाद सुभाष चंद्र बोस को। गुरुदेव की उपाधि किसे दी गई है? तो वो दी गई है रविंद्रनाथ टैगोर को। तो जुड़े रहें हमारे साथ इसी चैनल पे, सब्सक्राइब कर लें चैनल को, और आप ये बताएँ कि आपको ये जीके के सवाल जो हैं वो कैसे लग रहे हैं और वो आपको पसंद आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं। और मुनीष जी अभी बताएंगे कि आपको क्वेश्चंस कैसे चलने चाहिए और एग्जाम में कैसे पैटर्न करना चाहिए।
सो क्वेश्चन आपको सारे के सारे इंपॉर्टेंट करवाए जा रहे हैं, जो कि आर, आपके Army से रिलेटेड जितने भी एग्ज़ाम आपके होते हैं, जीडी, टेक्निकल क्लर्क या फिर नर्सिंग असिस्टेंट के, सो उसमें जो जीके है वो आपका इसी टाइप का जीके पूछा जाता है, जिसमें आपके अभी तक हमने जो है वो आपका हिस्ट्री का पोर्शन जो है वो आ, किया है, जिसमें इंडिया हिस्ट्री हमने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस किए हैं। सो इतने ही क्वेश्चन जो हैं वो आपके लिए इंपॉर्टेंट बनते हैं, और अगर आपके ये सारे क्वेश्चन बिल्कुल एक्यूरेट जाते हैं तो आपको Army में जाने से जो है वो कोई भी नहीं रोक सकता है।
कोई दुनिया की ताकत नहीं रोकेगी भैया। ये पी जो जीके है ना, बस रट लो वीडियो को रोज रोजाना रात को देखो 25 जुलाई तक। बस 25 जुलाई के बाद देखो भर्ती है, रिजल्ट है, सब कुछ है।
इससे बाहर जो है वो आपको एक भी क्वेश्चन जो है वो नहीं जाएगा। जितने भी क्वेश्चन आज आपको करवाए जाते हैं, अगर आप इनको दो या तीन बार अगर आप इनको सिर्फ सुनते ही हैं तब भी आपको ये डायरेक्ट आपके दिमाग में बिल्कुल सेट रह जाएंगे, और इन्हीं में से आपका हंड्रेड परसेंट जो पेपर है वो आपका पूछा जाएगा।
साथ में मैं बता देता हूँ, इसका पीडीएफ आपको नहीं मिल पाएगा इस बार, इसका पीडीएफ आपको नहीं मिल पाएगा, ये मैं पहले से क्लियर कर देता हूँ। पीडीएफ नहीं अवेलेबल होगा क्योंकि ये बुक्स आपके पास सभी के पास उपस्थित होती हैं। मैं ये कहूँगा कि बुक या पीडीएफ लेने के बजाय ना आप वीडियो को बार-बार देखो, वीडियो जितनी देखोगे ना भाई बेस्ट है। तो आगे अब क्वेश्चंस शुरू करते हैं, क्योंकि ये क्वेश्चंस का तो महा मैराथन है, वो तो चलता ही रहेगा। और साथ में आप अब मुनीष की आवाज़ में।
सो नेक्स्ट वन जो है वो विश्व इतिहास हम स्टार्ट कर रहे हैं। आपका जितना जो इंडिया हिस्ट्री थी वो हमने सारे के सारे 184 क्वेश्चन हमने डिस्कस कर लिए हैं और इतने ही क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट बनते हैं। सो नेक्स्ट वन जो है क्वेश्चन आपका विश्व इतिहास से है, वर्ल्ड हिस्ट्री से। अफ्रीका के देशों पर सबसे पहले किसने आक्रमण किया था? डच, फ्रांसीसी, अंग्रेज या फिर जर्मन के द्वारा? तो ऑप्शन बी इसका एक्यूरेट है, फ्रांसीसी के द्वारा। नेक्स्ट वन है ब्रेस्टाइल जो कि फ्रांस की क्रांति से संबंधित है, वो क्या था? कारागार, शाही महल, सैनिक छावनी या फिर विधान मंडल? तो ऑप्शन ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट वन है बिना प्रतिनिधित्व के काराधान नहीं का नारा का संबंध किससे है? फ्रांस की क्रांति से, ब्रिटिश नागरिक युद्ध से, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन या फिर अमेरिकी स्वतंत्रता युद्ध से? तो करेक्ट आंसर इसका रहेगा अमेरिकी स्वतंत्रता युद्ध से। नेक्स्ट वन है पुनर्जागरण आंदोलन किस देश में शुरू हुआ था? इंग्लैंड, फ्रांस, इटली या फिर स्पेन? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है इटली। पुनर्जागरण आंदोलन जो है वो इटली से शुरू किया गया था। नेक्स्ट वन, रूसी क्रांति 1917 के समय रूस का जार कौन था? निकोलस, अलेक्जेंडर थ्री, अलेक्जेंडर द्वितीय या फिर कैथरीन? तो करेक्ट आंसर इसका रहेगा निकोलस। नेक्स्ट वन है ध्रुव राष्ट्र राष्ट्रों देशों में कौन सा देश शामिल नहीं है? मतलब कि एक्सिस पावर में कौन सा हमारी कंट्री जो है उसको शामिल नहीं किया गया है? जर्मनी, जापान, फ्रांस या फिर इटली? करेक्ट ऑप्शन रहेगा फ्रांस। फ्रांस को एक्सिस पावर में शामिल नहीं किया गया है। नेक्स्ट वन है मित्र राष्ट्रों में कौन सा देश शामिल नहीं है? अमेरिका, फ्रांस, रूस या फिर यूनान? तो ऑप्शन नंबर डी यूनान जो है वो इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है, इसको मित्र राष्ट्रों में शामिल नहीं किया गया है। नेक्स्ट वन है निम्न में कौन सा रूसी क्रांति का जनक माना जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया था और पिछले बार आपके हमीरपुर के एग्जाम में ये क्वेश्चन आया था। रूसी क्रांति का जनक जो है वो किसे जाना जाता है? तो ऑप्शन डी करेक्ट आंसर इसका रहेगा लेनिन। लेनिन को जो है वो रूसी क्रांति का जनक जाना जाता है। नेक्स्ट वन है प्रसिद्ध बोस्टन टी पार्टी जिसमें अमेरिकी नागरिकों ने इंग्लैंड के प्रति अपना विरोध व्यक्त करते हुए जहाज़ों से चाय की पेटियों को समुद्र में फेंका था, ये किस वर्ष हुआ था? प्रसिद्ध ये जो है ये बोस्टन टी पार्टी थी, तो ये किस वर्ष हुई थी? 1776 में, 1775, 1773 या फिर 1772 में? तो करेक्ट आंसर इसका जो रहेगा वो है 1773 में। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट वन है प्रसिद्ध टेनिस कोर्ट ओर्थ किस घटना से संबंधित है? अमेरिका स्वतंत्रता युद्ध, फ्रांस की क्रांति, सम्राट सीजर अलेक्जेंडर या फिर इटली पुनः जागरण। तो करेक्ट आंसर इसका रहेगा फ्रांस की क्रांति। तो फ्रांस की क्रांति ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट वन है, स्वतंत्रता, समानता और भ्रातृत्व का सिद्धांत किस क्रांति से जुड़ा है? अमेरिकी क्रांति, रूसी क्रांति, फ्रांसीसी क्रांति या फिर जर्मन क्रांति। तो करेक्ट आंसर इसका रहेगा फ्रांसीसी क्रांति से। नेक्स्ट वन है, रूसी क्रांति का मुख्य कारण क्या था? रूसी क्रांति का जो मुख्य कारण था वो आपको बताना है। रूस में औद्योगिक विकास में कमी, किसानों पर ऋण का भारी बोझ, रूस की जनता पर दमनकारी कानून या फिर भारी अकाल। तो करेक्ट आंसर है रूस की जनता पर दमनकारी कानून जो है वो लागू किया गया था। नेक्स्ट वन, चार जुलाई सत्रह सौ छिहत्तर को वाशिंगटन के नेतृत्व में अमेरिकी स्वतंत्रता की घोषणा किस स्थान पर की गई थी? तो करेक्ट आंसर इसका रहेगा option number D, Philadelphia. Next one है, फ्रांस की क्रांति के समय फ्रांस का सम्राट कौन था? तो करेक्ट आंसर इसका रहेगा लुई सोलहवां। Option number C correct answer है। नेक्स्ट वन है, किस वर्ष में सोवियत संघ का विभाजन पंद्रह देशों में हुआ तथा रूस अस्तित्व में आया था? तो दो ऑप्शन या, दो, सॉरी, दो क्वेश्चन यहाँ से इंपॉर्टेंट बन रहे हैं कि ऐसा कौन सा वर्ष था जब सोवियत संघ का विभाजन पंद्रह देशों में हुआ था, और दूसरा है कि रूस कब हमारा बना था। तो करेक्ट आंसर इसका रहेगा 1991 में जो है वो रूस अस्तित्व में आया था। नेक्स्ट वन, कौन सा आपका ऑप्शन इसमें सही नहीं है? बोस्टन टी पार्टी फ्रांस, चार मई आंदोलन चीन, द इकोनॉमिक पॉलिसी रूस या फिर बोअर युद्ध अफ्रीका। करेक्ट आंसर है option number A Boston Tea Party France. Next one है, कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो कार्ल मार्क्स ने कब प्रकाशित की थी? अठारह सौ अठारह सौ अड़तालीस में, अठारह सौ छप्पन में, अठारह सौ अस्सी में या फिर अठारह सौ तिरासी ईस्वी में। तो करेक्ट आंसर जो इसका है वो है ऑप्शन नंबर ए अठारह सौ अड़तालीस ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, फ्रांसी फ्रांसीवादी विचारधारा का प्रवर्तक क्या था? मुसोलिनी, एडॉल्फ हिटलर, साइमन या फिर रॉबर्ट ओवन। तो करेक्ट आंसर इसका रहेगा ऑप्शन नंबर ए मुसोलिनी। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट वन है, पंचशील पर भारत पर चीन ने कब हस्ताक्षर किए थे? उन्नीस सौ चौरानवे में, उन्नीस सौ छप्पन में, उन्नीस सौ बासठ में या फिर 1960 में? तो करेक्ट आंसर इसका है उन्नीस सौ चौरानवे में, 1954 में पंचशील पर भारत और चीन के द्वारा हस्ताक्षर किए गए थे। नेक्स्ट वन, चीन ने भारत पर कब आक्रमण किया था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, उन्नीस सौ बासठ में, 1962 में चीन ने भारत पर आक्रमण किया था। Next one, Martin Luther King किस देश से थे? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये और करेक्ट आंसर है इसका अमेरिका। नेक्स्ट वन, ईरान का पुराना नाम क्या था? तो पर, पर्शिया जो है वो इसका पुराना नाम था। एग्जाम में काफ़ी बार पूछा गया है, Army जीडी के एग्जाम में ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए रहेगा। नेक्स्ट वन है, प्रथम विश्व युद्ध किस वर्ष हुआ था? तो करेक्ट आंसर आपको यहाँ पे बताना है कि पहला विश्व युद्ध किस वर्ष हुआ था। तो 1914 में जो है वो प्रथम विश्व युद्ध हुआ था। आपको साथ साथ में कमेंट करते रहना है। अखिल डोगरा, राकेश कुमार, आशीष चौधरी, मिशन परफेक्ट, अमित चौधरी, आशीष राणा, सबके आंसर यहाँ पे आ रहे हैं। सबको यहाँ पे वीडियो पूरी देखनी है, तभी आपकी तैयारी जो है वो जीके की बिल्कुल 100% अच्छे तरीके से हो पाएगी। नेक्स्ट वन है, एडोल्फ हिटलर किस देश में पैदा हुआ था? जर्मनी, इटली, चीन या फिर ऑस्ट्रिया? इसका आंसर आपको बताना है। तो इसका करेक्ट आंसर रहेगा option D, Austria. Next one है, यूएस का राष्ट्रपिता किसे कहा जाता है? यूएसए, सॉरी यूएसए का राष्ट्रपिता किसे कहा जाता है? तो जॉर्ज वॉशिंगटन को जो है वो वहाँ का राष्ट्रपिता कहा जाता है। और भारत के राष्ट्रपिता की बात करें तो बापू, जिनको कि महात्मा गांधी के नाम से जानते हैं, उनको भारत का राष्ट्रपिता कहा जाता है। नेक्स्ट वन, म्यांमार का पुराना नाम क्या है? म्यांमार का पुराना नाम है Burma. Option A correct answer रहेगा। नेक्स्ट वन है, कंबोडिया का पुराना नाम क्या है? तो इसका आंसर आपको बताना है। क्यूंचिया जो है वो इसका करेक्ट आंसर रहेगा। तो इसका जो पुराना नाम, कंबोडिया का पुराना नाम है क्यूंचिया। नेक्स्ट जो है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट सेशन आपके लिए रहेगा, जिसमें संविधान से रिलेटेड क्वेश्चन जो है वो आपके लिए आएँगे।
तो हम संविधान से जुड़े हुए प्रश्नों का अब हल आपके सामने मैं लेकर आऊँगा। तो बताएँ आपके इस सेशन में, इस सेशन में आपका कैसा रहा, आपका नॉलेज और कितनी तैयारी हो गई आपकी। तो वो ही हमने देखना है कि आपकी तैयारी में जो है वो कितनी बन रही है, तो ही तो हमें नॉलेज होगा ना, साथ साथ में बने रहेंगे हम। तो जल्दी से जल्दी बताएं, अपनी तैयारी को बताते रहें साथ साथ में। अभी तो क्वेश्चन हुए ही कितने हैं, अभी तो हम पूरी रात लगा देंगे। अभी सभी साथ में बने रहो, बस साथ में बने रहें। अब चलेगी मैराथन महायुद्ध, तो यही ये युद्ध है जो आपके एग्जाम में काम आएगा। तो जुड़ जाइए साथ में और कमेंट कर दीजिए बेटा। बहुत बढ़िया राकेश कुमार, अमित राणा, बने रहो इसी चैनल पे। तो अगला सवाल, संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो इसका करेक्ट आंसर जो है वो है सच्चिदानंद सिन्हा, ए ऑप्शन के। नहीं नहीं, संविधान सभा के ये स्थायी हैं, स्थायी अध्यक्ष पूछे हैं तो हैं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। भारतीय संविधान की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो आंसर is doctor Bhimrao Ambedkar. भारतीय नागरिकों को प्रदान किए गए मूल अधिकारों को, को हम किसी भी परिस्थिति में न-, निलंबित नहीं किया जा सकता है। नेक्स्ट, योजना आयोग की स्थापना कब हुई? 1950 में। न, यो अब जो है, अ, नीति आयोग 2015 से बना दिया गया है। फिर इसको पहले पंचवर्षीय योजना भी ले कहते थे योजना आयोग को, फिर उसके बाद अब नीति आयोग जिसके अध्यक्ष जो हैं वो प्रधानमंत्री यानी कि नरेंद्र मोदी हैं इस पर इस वक्त। भारतीय संविधान में कितने अनुच्छेद हैं? तो इस वक्त जो हैं वो तीन सौ पचानवे अनुच्छेद हैं। अगला सवाल, मौलिक अधिकार संविधान के किस भाग में वर्णित है? तो आंसर is भाग नंबर तीन। भारतीय संविधान कब लागू हुआ? तो सवाल आंसर है 26 जनवरी 1950। भारतीय संविधान की प्रस्तावना समाजवादी और धर्मनिरपेक्ष लोकतांत्रिक शब्द किस संशोधन से जोड़ा गया है? बयालीसवां सन 1976। निम्न में से कौन सी गैर संवैधानिक संस्था है? तो वो आंसर है योजना आयोग यानी कि नीति आयोग। तो पेपर में जाने से पहले थोड़ा सा करंट अफेयर जो है पिछले छः महीने पुराना वो जरूर स्टडी करके जाएँ। शेयर कर रहे हैं ना भैया, शेयर करते रहिएगा, सभी स्ट्रीम को शेयर करते रहिएगा, स्ट्रीम शेयर करते रहिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा गलत है, यानी कि ये ध्यान से देखिएगा पेपर में भी। तो ऑप्शन जो है वो इसका है।
देखिए समवर्ती सूची जो है वो ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है संविधान में, नीति निर्देशक सिद्धांत जो आयरलैंड से लिया गया है, मौलिक अधिकार अमेरिका से लिए गए हैं, मगर न्यायिक पूर्णिंग जो है वो ब्रिटिश परंपरा से नहीं लिया गया है, याद रखिएगा। तो अभी गलत ढूंढना था इसलिए हमने ए ऑप्शन जो है वो करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। भारत का प्रथम विधि अधिकारी कौन होता है? तो आंसर इज भारत का महान्यायवादी यानी कि अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया। अभी मुझे कमेंट करके ये बताएं कि भारत का महान्यायवादी कौन है? Who is the attorney general of India? जल्दी से कमेंट करके बताएं, सभी कमेंट कर दें who is the attorney general of India. Bharat का महान्यायवादी इस वक्त कौन है? सबसे पहले नाम लूंगा मैं जो आंसर देगा, भारत का महान्यायवादी। कमेंट करें आप, भारत का इस वक्त जो है प्रेजेंट महान्यायवादी कौन है? और सबसे अच्छा और आंसर दिया है अमित चौधरी, के के वेणुगोपाल, बहुत ही बढ़िया आंसर है। वंशिका शर्मा, बहुत बढ़िया आंसर दे रहे हो बेटा। संविधान बना तब कितनी अनुसूचियां थी? तो आंसर आठ है। राकेश कुमार, रितिश राजपत, शिवम शर्मा, बहुत बढ़िया। के के वेणुगोपाल, रितिश, तो बहुत बढ़िया बेटा, ऐसे ही कमेंट करते रहिए। भारत मौलिक अधिकार किस अधिकार के माध्यम में सुनिश्चित किए गए थे? तो आंसर है संवैधानिक उपचार का अधिकार। निम्नलिखित में से कौन सा अधिकार नहीं है? तो हमें जो है संपत्ति का अधिकार नहीं है, स्वतंत्रता का अधिकार भी हमें है, समानता का है, शोषण के विरुद्ध अधिकार है, यानी कि कहीं पे भी आपको गलत लगता है तो आप बोल सकते हैं, ये हमारा अधिकार है और इसे कोई नहीं छीन सकता। भारतीय संविधान की आत्मा किसे कहते हैं? तो वो आंसर है मौलिक अधिकार को। अगला सवाल है, भारतीय संविधान में अब तक कितने मौलिक कर्तव्य हैं जो लागू होते समय दस थे? तो आंसर है ग्यारह। नेक्स्ट, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख संविधान के किस भाग में है? भाग नंबर चार। गणतंत्र दिवस यानी कि 26 जनवरी को जो मनाते हैं, तो क्यों मनाया जाता है? तो आंसर है उस दिन हमारा जो है संविधान लागू हुआ था, ना कि देश आजाद हुआ था। उस दिन हमारा संविधान लागू हुआ था। भारतीय राष्ट्रपति की अधिकतम आयु कितनी होती है? कोई आयु नहीं रखी है इनके लिए।
अगला है, राष्ट्रपति पद रिक्त होने पर राष्ट्रपति का चुनाव कितने समय के अंदर करवाना पड़ेगा भैया? तो छः महीने के अंदर अंदर भैया फिर से इसकी जो पोस्ट है वो भरनी पड़ेगी भैया। भारतीय या इलेक्शन करवाने पड़ेंगे। भारतीय संविधान के अनुसार हमारा देश का प्रथम नागरिक कौन है? तो आंसर इज़ राष्ट्रपिता, यानी कि राष्ट्रपति। भारत के राष्ट्रपति का चुनाव कौन कराता है? निर्वाचित सांसद व विधायक। तो जल्दी से बने रहो आज हमारे साथ, देखें तो सही कितने क्वेश्चंस की कितनी प्रैक्टिस हो गई, अपना आंसर देते रहिए बस। राष्ट्रपति से संबंधित निम्न में से कौन सा तथ्य गलत है? तो राष्ट्रपति जो है पद जब छोड़ना हो तो सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के पास देगा, ये तो बिल्कुल सही है। राष्ट्रपति यदि त्याग देना चाहे तो उपराष्ट्रपति के पास भेजा जाता है, ये भी सही है। राष्ट्रपति पद की न्यूनतम आयु 35 साल है, हाँ जी, पर राष्ट्रपति की पद की शपथ जो है वो उपराष्ट्रपति नहीं मुख्य न्यायाधीश दिलाता है, तो इसलिए ये गलत ऑप्शन थी। भारत के राष्ट्रपति को पद से कौन हटा सकता है? तो भारत की संसद ही हटा सकती है। अगला है, निम्नलिखित में से किसे एक को छोड़कर राष्ट्रपति सभी को अपने पद से हटा सकता है? तो है उपराष्ट्रपति को छोड़कर सभी को हटा सकता है। भैया भागो यहां से। राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रीय आपात स्थिति यानी कि आपातकालीन स्थिति की घोषणा किया जाने के बाद किस अवधि तक उसका अनुमोदन संसद के प्रत्येक सदन द्वारा किया जाना चाहिए? एक माह के भीतर अनुमोदन किया जाना चाहिए। शेयर करो यार, शेयर कर दो, अब तो शेयर करो, शेयर करो बेटा, शेयर करो, सभी शेयर करो, कमेंट भी करो। कमेंट की जो आपकी रेटिंग है वो अभी 26 आ रही है, बहुत ही स्लो है। चैट रेट जो है वो बहुत स्लो आ रहा है, 26। स्पीड रखो, स्पीड रखो अपनी बेटा आंसर की। संसद के दोनों सदनों में संयुक्त अधिवेशन को कौन बुलाता है? लोकसभा अध्यक्ष, राष्ट्रपति या प्रधानमंत्री? तो इसका आंसर है राष्ट्रपति। दोनों सदनों का संयुक्त अधिवेशन राष्ट्रपति बुलाएगा। राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? तो आंसर है राष्ट्रपति। मौलिक अधिकार अब तक कितने हैं? तो आंसर है छह अधिकार हमारे हैं। संपत्ति का अधिकार हमारे पास नहीं है, याद रखिएगा।
एक उच्च न्यायालय में दूसरे न्यायाधीश का रूप स्थानांतरण यानी कि ट्रांसफर कौन करवा सकता है? भैया राष्ट्रपति ही करेगा और कोई नहीं करेगा। अगला सवाल, राज्यपाल अपने पद पर कब तक रह सकता है? राज्यपाल अपने पद पर कब तक रह सकता है? राष्ट्रपति की मर्जी तक। राज्यसभा के में कितने सदस्य मनोनीत करता है? बारह। और लोकसभा में कितने करेगा? दो। याद रखिएगा, राज्यसभा में बारह, लोकसभा में दो। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। रेटिंग बढ़ाइए, छब्बीस से अब तीस हो गई है। स्पीड दे दीजिए बेटा, स्पीड दे दीजिए, गेड़ा दे दो भैया, क्या करते हो? मैं आप ही के लिए आया हूं आज रात को, जल्दी से बस अब गेड़ा दे दो, जल्दी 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 भैया। छत्तीस हो गई है रेटिंग आपकी चैट रेट की, फिर से जल्दी से छत्तीस कर दी है आपने। स्पीड रखो। यदि राष्ट्रपति रा, उपराष्ट्रपति दोनों पद खाली हों तो राष्ट्रपति पद कौन संभालेगा? तो आंसर है भारत के मुख्य न्यायाधीश। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू किया जा सकता है? तीन सौ छप्पन, फिफ्टी सिक्स। भारत के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति। कमेंट करते रहिए, कमेंट करते रहिए, जल्दी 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 जल्दी। अपने रेटिंग जो है तो ही बढ़ेगी आपकी। उपराष्ट्रपति का संबंध किस कथन से गलत है? याद रखिएगा, उपराष्ट्रपति का संबंध संसद के दोनों सदनों में चुना जाता है, यानी कि दोनों सदन जो है उपराष्ट्रपति को चुनते हैं। पांच साल के लिए उपराष्ट्रपति का कार्यकाल होता है, पैंतीस साल से कम से कम आयु होनी चाहिए, और दूसरे में बोला तीस भी होनी चाहिए। ये गलत ऑप्शन है बेटा, और गलत ही आपको ढूंढनी थी, तो correct answer is D option. उपराष्ट्रपति को अपने कार्यकाल की समाप्ति से पूर्व अपने पद से हटाने का अधिकार किसको होता है? तो आंसर है संसद को होता है। किसने दो पूर्ण अधिक अवधियों तक उपराष्ट्रपति पद संभाला था? तो आंसर है डॉक्टर एस राधाकृष्णन ने। राज्यसभा के सदस्यों की अधिकतम अधिकृति कितनी है, यानी कि कितने मेंबर्स हैं? 250। कई बार दो सौ बावन भी आता है तो दो सौ बावन भी आप लिख सकते हैं, क्योंकि 252 भी ऑप्शन चलेगी। ठीक है जी। राज्यसभा में कितने सदस्यों को की वर्तमान संख्या है? तो 245 इस वक्त है। लोकसभा में अधिकतम कितने सदस्य हो सकते हैं? तो पाँच सौ बावन। लोकसभा में इस वक्त कितने सदस्य हैं? तो 545।
किस विद्वान ने मीडिया को चौथी सत्ता कहा है या चौथा स्तंभ कहा है? वर्क ने। नेक्स्ट आ जाता है, राज्यसभा का स्थायी सदन होने का कारण क्या है? एक ति, एक तिहाई प्रति दो वर्ष सेवानिवृत्त होते हैं, ये इसका आंसर रहेगा। अगला सवाल पांच दो सौ छप्पन सवाल है, संसद के दोनों सदनों में संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? स्पीकर। राज्यसभा में कितने राज, किस राज्य के सबसे अधिक सदस्य होते हैं? सबसे ज़्यादा यूपी की साठ सीटें होती हैं। यदि लोकसभा अध्यक्ष अपने कार्यकाल के समाप्त होने से पहले ही त्याग पत्र दे दे तो वो त्याग पत्र किसको प्रस्तुत करेगा? तो आंसर है लोकसभा के उपाध्यक्ष को। अगला सवाल, जल्दी से कमेंट करते रहो बेटा। देखिए आज तो हमारी बल्ले बल्ले हो गई, आज तो सारे सवालों के जवाब आ गए, सभी सवालों की तैयारी हो जाएगी। सभी शेयर कर दो, Army में जाना है तो। अध्यक्ष यानी कि स्पीकर, ठीक है, वो क्या करता है? प्रत्येक विधेयक के लिए मत देता है, केवल एक मत के लिए विधेयक देता। तो आंसर जो है वो वोट बराबर वोट पड़ने पर नियंत्रक मत देता है, यानी कि कास्टिंग वोट करता है। राज्यसभा के सदस्य के लिए कम से कम कितनी आयु होनी चाहिए? तीस वर्ष। पहला आम चुनाव कब हुआ था? उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था, तो खत्म कब हुआ था? उन्नीस सौ बवंजा। और याद रखिएगा यही सबसे बड़ा आम चुनाव लड़ा गया है आज तक। सबसे पहला जो है और सबसे लंबा आम चुनाव जो है वो उन्नीस सौ इक्यावन से बवंजा तक चला था। शून्यकाल कितने समय का होता है? एक घंटे का। लोकसभा का सदस्य होने के लिए न्यूनतम आयु कितनी चाहिए? पच्चीस वर्ष। राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए कितना कार्यकाल होता है? छह वर्ष। लोकसभा में पाँच वर्ष, उल्टा होगा, याद रखिएगा। उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों को कौन हटा सकता है? संसद। अगला सवाल, चुनाव के समय किसी चुनाव क्षेत्र में चुनाव प्रचार का कब बंद करना होता है? मतदान के 48 घंटे समाप्त होने के पहले, यानी कि दो दिन पहले ही मतदान जो है वो मतलब उसकी प्रचार जो है वो करना बंद करना पड़ता है। लोकसभा के किसी विधेयक को धन विधेयक के प्रारूप प्रमाणित करता है वो है अध्यक्ष। लोकसभा की सबसे ज़्यादा सीटें कहाँ की होती हैं? उत्तर प्रदेश।
राज्यसभा का सभापति कौन होता है? तो आंसर है उपराष्ट्रपति। तो जल्दी से कमेंट करके बताएँ, हमारा उपराष्ट्रपति इस वक्त कौन है? जल्दी से कमेंट कर दें, भारत का उपराष्ट्रपति इस वक्त कौन है? कमेंट करें जल्दी से, भारत का उपराष्ट्रपति कौन है? भारत का उपराष्ट्रपति कौन है? जल्दी से कमेंट करें। इस वक्त का भारत का उपराष्ट्रपति कौन है? सभी ए बी सी डी करे जा रहे हैं। भैया रुक जाओ, रुक जाओ भैया, कमेंट करने से स्पीड आ गई है, बहुत आ गई, बहुत तैयारी हो गई भैया। हाँ, वेंकैया नायडू, बहुत बढ़िया। राकेश कुमार। अगला सवाल, लोकसभा के अध्यक्ष का चुनाव कौन चुनाव किया जाता है? किसके द्वारा किया जाता है? लोकसभा के सदस्यों के द्वारा ही किया जाएगा ना भैया, लोकसभा का है तो। बोला है इनमें से कौन सा गलत है? तो विधानसभा का सत्र पांच वर्ष के लिए होता है, राज्यपाल पांच साल के लिए होता है, लोकसभा का सदस्य पांच साल के लिए, राज्यसभा का गलत है, वो छह वर्ष का होता है। नेक्स्ट अगला है, युगम आयु से कम से कम आयु लोकसभा के सदस्य के लिए कितनी आयु होनी चाहिए? 25 वर्ष, बिल्कुल सही। राज्यसभा के लिए 30 वर्ष, बिल्कुल सही। विधानसभा के लिए 25 वर्ष, मगर प्रधानमंत्री के लिए कितनी चाहिए? 35 वर्ष। इसलिए आपका आंसर जो है वो बी डी ऑप्शन में जाएगा, 30 वर्ष। ये अभी गलत है, 35 चाहिए था। इक्यासठ में संविधान संशोधन के बाद मतदाता किस न्यून के लिए न्यूनतम आयु चाहिए? तो 18 वर्ष, यानी कि अपना अपने वोट करना है तो 18 साल आयु होनी चाहिए भैया, छोटे वाले वोट में नहीं जाएंगे। राज्यसभा सदस्य निम्न में से किसके द्वारा चुने जाते हैं? विधानसभा सदस्यों द्वारा। मुख्य चुनाव आयुक्त और चुनाव आयुक्तों की अवधि क्या होती है? तो आंसर है छः वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु तक जो पहले से लागू हो। नेक्स्ट आ जाता है, निम्न में से कौन सा कथन गलत है? तो मैं आपको बोल दूं कि सभी कथन जो गलत हैं वो नहीं बोलूंगा, सही वाले बोल देता हूं। संघ लोक सेवा यूपीएससी का अध्यक्ष जो होता है वो छः से वर्ष का कार्य से लेकर छः पैंसठ वर्ष की आयु तक के बीच में होना चाहिए। लोकसभा नहीं सॉरी राज्य से सेवा आयोग का अध्यक्ष जो है वो छः से बासठ तक भी चलेगा। राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय की सलाह से संघ आयोग को भंग भी कर सकता है, मगर संघ आयोग सेवा आयोग के अध्यक्ष सदस्यों की नियुक्ति उपराष्ट्रपति नहीं करता है, ये गलत है। नेक्स्ट आता है संविधान की प्रस्तावना, यानी कि हम भारत के डैश किसने लिखी है? भीमराव अंबेडकर, जवाहरलाल नेहरू। तो इसका आंसर जो है वो जवाहरलाल नेहरू है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में, में ये लिखा है हम भारत के लोग, ये जवाहरलाल नेहरू ने लिखा है। विपक्ष का नेता बनने के लिए लोकसभा की में उसकी पार्टी की कम से कम सदस्यता 10% होनी चाहिए। पंचायत अधिनियम में सरपंच के पद न्यूनतम आयु कितनी चाहिए? 21 वर्ष, यानी कि आपको सरपंच बनना है तो 21 साल कम से कम आयु चाहिए। पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ बानवे में किस संशोधन के तहत किया गया? तिहत्तरवां संशोधन। साधारणतया संसद के दोनों सदनों के बीच अधिकतम कितनी अवधि होती है? छह माह की। शारदा एक्ट किससे संबंधित है? वो है बाल विवाह से। लोकसभा में धन विधेयक पेश करने के पूर्व कितनी, किसकी अनुमति लेना आवश्यक है? राष्ट्रपति की। तो आज का आपको जीके किस प्रकार के लग रहा है? अब तो लग रहा है धड़ल्लेदार ना भैया, चलेगा, अभी भी चलेगा, अभी भी चलेगा, सब चलता रहेगा। अब अंतर्राष्ट्रीय संगठन से जुड़े हुए प्रश्न आएंगे आपके सामने, तो आप ध्यान से इनको सुनिएगा और आगे कंटिन्यू करते हैं।
नेक्स्ट जो है वो आपका अंतर्राष्ट्रीय संगठनों से कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न है जो कि आपके एग्ज़ाम लेवल के हिसाब से मोस्ट इम्पोर्टेंट रहेंगे। सो नेक्स्ट वन है सबसे पहला, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी? तो इसका जो करेक्ट आंसर रहेगा वो है 24 अक्टूबर 1945 को, ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट वन है, निम्न में से कौन सी भाषा संयुक्त राष्ट्र संघ की भाषा नहीं है? ऐसी कौन सी भाषा है जो संयुक्त राष्ट्र संघ की भाषा नहीं है? तो वो है जर्मन। रूसी, फ्रेंच और अंग्रेजी जो हैं ये सभी संयुक्त राष्ट्र संघ की भाषाएं हैं। नेक्स्ट वन, सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्य कितने होते हैं? पाँच, सात, दस या फिर अठारह? तो ऑप्शन नंबर ए पाँच इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट वन है, संयुक्त राष्ट्र संघ के अस्थायी सदस्यों की संख्या कितनी होती है? तो दस जो हैं वो अस्थायी सदस्य होते हैं।
संयुक्त राष्ट्रीय संघ के। नेक्स्ट वन है, संयुक्त राष्ट्र संघ का पहला महासचिव कौन था? जल्दी से आपका आंसर यहाँ पे आना चाहिए कि संयुक्त राष्ट्र संघ का पहला महासचिव कौन था? तो ऑप्शन बी ट्राइगबे ली नॉर्वे जो है वो इसका करेक्ट आंसर था और यही ये जो थे ये संयुक्त राष्ट्र संघ के पहले महासचिव थे। नेक्स्ट वन मोस्ट इंपॉर्टेंट, बार बार पूछे जाने वाला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ है? तो संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय है New York, option number C बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट वन है, आपको यहाँ पे एक कोई गलत बताना है कि आईसीओ का मुख्यालय जिनेवा नीदरलैंड में है, डब्ल्यूएचओ का मुख्यालय जिनेवा में है, आईएमएफ जिसको अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष बोला जाता है उसका मुख्यालय वाशिंगटन में है, विश्व बैंक का मुख्यालय न्यूयॉर्क में है, या फिर अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस जिसका मुख्यालय हेग नीदरलैंड में है। तो इसमें से कौन सा गलत है वो आपको बताना है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी विश्व बैंक का मुख्यालय न्यूयॉर्क में है, ये आपका गलत ऑप्शन है। नेक्स्ट वन है, आपको यहाँ से पहचानना है कि कौन सा इसमें एक्यूरेट नहीं है, जो मैच नहीं खाता है। राष्ट्रमंडल का संबंध लंदन से बताया गया है, इंटरपोल का फ्रांस से, एशियाई विकास बैंक मनीला से और शार्क का ढाका से। तो इसका आंसर आपको बताना है। तो इसका जो करेक्ट आंसर रहेगा जो कि मैच नहीं करता है वो है option D which is SAARC Dhaka. Next one, संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रमुख अंग कितने होते हैं? पाँच, सात, छः या फिर आठ? पाँच, सात, छः या फिर आठ। तो इसका करेक्ट आंसर रहेगा छः अंग इसके होते हैं, option number C. Next one, वर्तमान में दक्षिणी एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन जिसको सार्क कहा जाता है, जिसका गठन 1985 में किया गया था, इसके कितने सदस्य देश हैं? तो ऑप्शन डी इसका बिल्कुल एक्यूरेट है, आठ सदस्य देश हैं। आपको ध्यान रखना है Army के एग्जाम के लिए कि शार्क का गठन कब हुआ था, तो उन्नीस सौ पिचासी में हुआ था और इसके कितने सदस्य देश हैं, तो वो हैं आठ। नेक्स्ट वन, कौन सा देश जो है वो शार्क का सदस्य नहीं है? भारत, बर्मा, श्रीलंका या फिर मालदीव। तो बर्मा जो है वो सार्क का सदस्य नहीं है और अभी डिस्कस किया था हमने कि बर्मा का नया नाम, सॉरी इसका नाम क्या है, तो वो है म्यांमार। नेक्स्ट वन है, सार्क देशों का सचिवालय कहाँ है? सार्क का मुख्यालय कहाँ है? दिल्ली, काठमांडू, ढाका या कराची? जल्दी से इसका आंसर बताएँ।
कि शार्क का मुख्यालय कहाँ पे है? तो ये है हमारा Nepal, Kathmandu, option number B. Next one, संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव की अवधि कितनी होती है? चार साल, पाँच साल, छः साल या फिर सात साल तक? तो संयुक्त राष्ट्र संघ के जो महासचिव होते हैं उनकी अवधि होती है पाँच वर्ष तक। नेक्स्ट वन, इसमें से कौन सा ऑप्शन आपका यूनेस्को से संबंध नहीं रखता है? वैज्ञानिक, व्यवसाय, शिक्षा या फिर संस्कृति आपको बताना है। इसका कौन सा ऐसा ऑप्शन है जो यूनेस्को से बिल्कुल संबंध नहीं रखता है, जिसमें यूनेस्को की हिस्सेदारी नहीं है? वैज्ञानिक, व्यवसाय, शिक्षा या फिर संस्कृति। तो ऑप्शन बी जो है व्यवसाय, ये इसका बिल्कुल एक्यूरेट है। व्यवसाय से यूनेस्को का कोई लेना देना नहीं होता है। नेक्स्ट वन, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के पाँच स्थायी सदस्यों में कौन कौन से देश शामिल हैं, वो आपको यहाँ पे बताने हैं। तो करेक्ट आंसर इसका रहेगा ऑप्शन नंबर ए, जिसमें आपके देश हैं यूएसए, यूनाइटेड किंगडम, रूस, चीन और फ्रांस। अगला प्रश्न है आपके लिए, निर्गुट सम्मेलन जिसको एनएएम के नाम से जानते हैं, उसके संस्थापक कौन हैं? जल्दी से इसका आंसर बताएँ। तो ऑप्शन है इसका जवाहरलाल, टीटो और नासिर। जवाहरलाल, टीटो और नासिर। नेक्स्ट वन है, सीटीबीटी का सीधा संबंध किस विषय से है? परमाणु शस्त्र, अंतर्राष्ट्रीय खेलकूद, पशुओं का व्यवहार या फिर बाल मजदूरी पर रोक। तो करेक्ट आंसर है परमाणु शस्त्र के परीक्षण निषेध बाबत समझौते का संबंध जो है वो सीटीबीटी से है। अगला क्वेश्चन है आपके लिए, 26 जून 1945 को संयुक्त राष्ट्र का प्रारूप 50 देशों द्वारा तैयार किया गया था, उस स्थान का नाम क्या है? New York, London, France sorry San Francisco, America या फिर पेरिस। तो करेक्ट आंसर इसका रहेगा America, option number C. Next one है, अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय निधि का मुख्यालय कहाँ पर है? पेरिस, वियना, वाशिंगटन डीसी या फिर जेनेवा। तो करेक्ट आंसर है इसका option number C, Washington DC. Next one, संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव कौन हैं? कोफी अनान, बान की मून, उयांट या फिर शशि थरूर। तो आपको इसका आंसर बताना है। बान की मून जो है वो वर्तमान के राष्ट्र संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव हैं। नेक्स्ट वन है, डब्ल्यू एच ओ का पूरा नाम क्या है? काफी बार एग्जाम में पूछा गया है। डब्ल्यू एच ओ का पूरा नाम क्या है? World health organisation.
Bird home organisation, bird hunter organisation या बर्ड हिमालयन ऑर्गेनाइजेशन। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number A, bird health organisation. और कोरोना के टाइम से जो है वो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है वो डब्ल्यू एच ओ से क्वेश्चन 101% जो है वो आपके लिए बन सकता है। नेक्स्ट वन, आई ए ई ए का मुख्यालय कहाँ पर है? रोम, वियना, हेग या फिर इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन जो है वो इसका करेक्ट आंसर रहेगा Vienna, option number B. Next one है, निम्न में से भारत को किसकी सदस्यता प्राप्त नहीं है? आसियान, सार्क, नाम या फिर जी फिफ्टीन। तो करेक्ट आंसर इसका रहेगा आसियान, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है आपके लिए जो भूगोल से रिलेटेड क्वेश्चन आपके लिए रहेंगे। भूगोल जिसमें हम अपने सोलर सिस्टम की बात करेंगे, ग्रहों उपग्रहों से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन आपके लिए बनेंगे वो सारे के सारे आपको इसी टॉपिक के साथ आपको डिस्कस किए जाएंगे। अभी तक हमारा इतिहास कंप्लीट हो चुका है, हमारे इंडिया का भी और हमारे विश्व का भी। उसके बाद हमने संविधान से रिलेटेड जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमारे बने थे वो भी हमने डिस्कस कर लिए हैं। वीडियो को आपने दो या तीन बार आपने देखना है। अगर आप दो या तीन बार इसको रेगुलर सिर्फ सुनते ही हैं तब भी आपको सुन के जो है वो इसके क्वेश्चन याद हो जाएंगे और इतने ही टॉपिक के क्वेश्चन जो हैं वो आपके लिए इम्पोर्टेंट बनते हैं।
और अब जो है हम भारतीय यानी कि प्रा, अपने प्राकृतिक भूगोल के बारे में अब जान लेते हैं कि इनके आंसर्स क्या होंगे। तो शेयर तो बनता है यार, इतने क्वेश्चंस हो गए, अब तो शेयर बनेगा ना कि भैया सभी जीके के सवालों का आंसर जो है वो हम फटाक करके देंगे आपके सामने। और आप सिर्फ वीडियो को सुनिए, सुनिए, वीडियो को देखिए और अपने आप गेस करिए कि आपकी तैयारी कितनी है। तो सवाल है, निम्न में से किस ग्रह के अधिक उपग्रह हैं? कौन सा ग्रह है जिसके सबसे ज़्यादा उपग्रह हैं? नेपच्यून। अगला है, पृथ्वी के दोनों ओर कौन से ग्रह हैं? तो आंसर है मंगल और शुक्र। मंगल ग्रह के कितने उपग्रह हैं? तो आंसर है दो। पृथ्वी का प्राकृतिक उपग्रह कितने हैं? यानी कि मून, चंद्रमा एक। हमारे सौर मंडल में सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? बृहस्पति। कमेंट करते रहो, कमेंट करते रहो, साथ साथ में कमेंट करते रहना। बहुत बढ़िया लिख रहे हैं mister Rahul Kapoor. Like, share and subscribe. Thank you यार।
हमारे ब्रह्मांड का केंद्र क्या है? आकाश, गंगा। सूर्य के निकटवर्ती ग्रहों में पृथ्वी का स्थान कौन सा है? तीसरा। नीला ग्रह किसे कहते हैं? आंसर है पृथ्वी। निम्न में से किस ग्रह को प्राकृतिक उपग्रह जिसका नहीं है? शुक्र। किसे लाल ग्रह के नाम से जाना जाता है? तो आंसर है मंगल। मंगल यानी कि लाल ग्रह। नेक्स्ट, सौर परिवार में से निम्न में से कौन सा गलत युग्म है? गलत नहीं याद करना है, याद रखिएगा। सबसे नजदीक का ग्रह किसे कहते हैं? बुध। सबसे अधिक चंद्रमाओं वाला ग्रह कौन सा है? शनि। करेक्ट आंसर है ये। सबसे अधिक चमकीला ग्रह शुक्र। ये आपने याद रखना है, ये याद नहीं रखना है कि मंगल जो है वो सूर्य के नजदीक का ग्रह है, ये गलत है। पृथ्वी सूर्य के सबसे निकट किस समय होती है? चार जनवरी को। इवनिंग स्टार या भोर का तारा किसे कहते हैं? शुक्र को। सूर्य ग्रहण कब लगता है? जब सूर्य और पृथ्वी के बीच चंद्रमा आ जाता है तब सूर्य ग्रहण लगता है। वीडियो को अंत तक देखते रहिए भैया, वीडियो को एकदम देखिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए और कमेंट करिए। आपकी रेटिंग बहुत लो हो गई है, चैट रेटिंग बहुत लो है। छाया पथ यानी कि गैलेक्सी किसे क्या है? जो कि एक अंतरिक्ष में बृहत नक्षत्र पुंज है। पृथ्वी का जुड़वा ग्रह किसे कहा जाता है? तो आंसर है आपका सी, शुक्र। निम्न में से ग्रह और चंद्रमाओं की संख्या कौन सा नहीं है? तो नहीं है बुध। पृथ्वी, सूर्य के से पृथ्वी तक प्रकाश पहुंचने में कितना समय लगाता है? आठ मिनट। किस ग्रह पर सबसे अधिक लंबा दिन होता है? भैया दिन ही नहीं खत्म होगा, शुक्र ग्रह। लोग सोएंगे भी नहीं अगर चले गए तो। सौर मंडल में सबसे गर्म ग्रह कौन सा है? शुक्र। भूमध्य रेखा अपने अक्षांश से होकर गुजरती है तेईस, सॉरी, शून्य से। पृथ्वी अपनी धुरी पर कितने अक्ष पर जुड़ी झुकी है? साढ़े तेईस या तेईस पॉइंट पांच।
दो निकट देशांतरों के मध्य सर्वाधिक अंतराल का अंतर कहाँ पाया जाता है? विषुवत रेखा पर। अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा साधारण रूप से कैसे व्यक्त की जाती है? तो 180 देशांतर यानी कि लॉन्गिट्यूड के ऊपर। ध्रुव पर सबसे बड़े से बड़ा दिन कितनी अवधि का होता है? तो आंसर है वो है छः महीने। छः महीने का सबसे बड़ा दिन होगा। इनमें से अब आपको जो है ये बताना है कि कौन सा जो ऑप्शन है सो सही है। जैसे कर्क रेखा है वो साढ़े तेईस डिग्री जो उत्तर दिशा में है, मकर रेखा जो है वो इसके बराबर है, सी इसके बराबर है, ये इसके बराबर है और ये इसके बराबर है। तो बताएं, पहले आपको मैं बताता हूँ। देखिए कर्क रेखा जो है इस ये जो है वो साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश पर है और मकर रेखा जो है वो साढ़े तेईस दक्षिणी पर है। आर्कटिक वृत्त जो है वो है आपका छियासठ पॉइंट पाँच या एक बटा दो उत्तरी अक्षांश पर और आर्कटिक का वृत्त जो है वो छियासठ दक्षिणी अक्षांश पर है। तो आपकी ऑप्शन जो है वो बी ऑप्शन जो है वो करेक्ट चलेगी। और विषुवत रेखा जो है ये बिल्कुल सही था, पांचवी जीरो डिग्री अक्षांश पर ही चलती है। केला सबसे ज्यादा किस देश में होता है? केला भारत में होता है। ऋतु परिवर्तन पृथ्वी की गति के कारण होता है तो कब होता है? वार्षिक होता है। भूमध्य रेखा पर के दोनों ओर पाँच डिग्री तक क्षेत्र को क्या कहते हैं? डोलोड्रम। कमेंट करो यार, कमेंट करो, शेयर कर दो, जल्दी से शेयर कर दो। भूमि की कितने प्रतिशत जगह पानी में ढकी हुई है? इकहत्तर प्रतिशत जो है वो पानी से ढका हुआ है। उत्तरी गोलार्ध का सबसे बड़ा दिन 21 जून। ऐसे ही अगर छोटा पूछा हो तो 22 दिसंबर, और दक्षिण में बोला तो उल्टा कर लीजिएगा, 21 जून सबसे छोटा आ जाएगा और 22 दिसंबर जो वो सबसे बड़ा। ये दक्षिण गोलार्ध पर बताएंगे। निम्नलिखित में से कौन सा बृहत वृत्त कहलाता है तथा पृथ्वी के को दो भागों में बांटने वाली रेखा है? तो आंसर है भूमध्य रेखा, इक्वेटर। दिए गए स्तंभों में वायुमंडलीय परतों की विशेषता बतानी है। जैसे कि अभी मैं आपको बताऊं, क्षोभ मंडल, ठीक है जी, अब क्षोभ मंडल जो है उसमें वायुमंडलीय घटनाएँ होती हैं, बिल्कुल सही है। इसके बाद समताप मंडल पर जो है ओजोन परत है जो कि हमें पराबैंगनी किरणों से बचाती है। और आयन मंडल जो है वो पृथ्वी की धरातल से रेडियो तरंगों का परावर्तन करता है। तो यानी कि डी ऑप्शन जो है वो करेक्ट रहेगी। इसी प्रकार से नेक्स्ट आता है वायुमंडल की परतों को हमने वन टू थ्री फोर यानी कि ओजोन मंडल यानी कि सीक्वेंस में बताना है। तो सबसे पहले जो है वो आता है आपका क्षोभ मंडल, दूसरे पर आता है समताप मंडल, फिर ओजोन मंडल, फिर ब्राह्म मंडल सबसे बाहर आ जाएगा। तो ये ऑप्शन नंबर सी पर जाएगा। पृथ्वी के वायुमंडल में सर्वाधिक घनत्व कहाँ पर है? तो क्षोभ मंडल यानी कि ट्रेपोस्फेयर इंग्लिश में कहेंगे तो इस पर है। अभय, मैं पिछले बैच का ओके दस दोस्त, जय हिंद दोस्त। सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों को रोकने के लिए कौन सा है? तो ओजोन स्फीयर। सुनामी नाम किससे संबंधित है? समुद्री भूकंप से। अब हम जो है भूगोल से संबंधित प्रश्नों को कंटिन्यू कर रहे हैं मुनीश की आवाज में।
अब जो है वो आपके लिए जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो है आपके भूगोल से, जो कि आपके संबंध रखते हैं पूरे वर्ल्ड से रिलेटेड। इंडिया के क्वेश्चन हमने डिस्कस कर लिए हैं। अब जो है वो पूरे विश्व के भूगोल के क्वेश्चन जो है वो हम डिस्कस करेंगे। सो, सबसे पहला क्वेश्चन है आपका, साउथ अफ्रीका की मुद्रा क्या है? साउथ अफ्रीका की मुद्रा क्या है? ऑप्शन ए क्यात, रैंड, डॉलर या फिर इनमें से कोई नहीं। जल्दी से आपको आंसर बताना है कि कौन सा इसका बिल्कुल सही आंसर है। तो साउथ अफ्रीका की मुद्रा जो है वो ऑप्शन बी रहेगा इसका आंसर, जो कि है हमारा रैंड। नेक्स्ट वन है, स्वेज नहर किन दो सागरों को जोड़ती है? ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही आंसर है, भूमध्य सागर और लाल सागर। स्वेज नहर जो है वो भूमध्य और लाल सागर को आपस में जोड़ने का काम करती है। नेक्स्ट वन है, पनामा नगर किन दो सागरों को जोड़ती है? तो ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर है, प्रशांत सागर और अटलांटिक सागर। नेक्स्ट वन है, निम्न में से कौन सी विश्व की सबसे बड़ी झील है? Lake Superior, Caspian, Lake Baikal या फिर विक्टोरिया? सो जल्दी से इसका आंसर बताएं, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। कैस्पियन सागर जो है वो विश्व की सबसे बड़ी झील है। नेक्स्ट वन, विश्व में सबसे विशाल मरुभूमि कौन सी है? सहारा, थार, गोबी या फिर ग्रेट सैंडी मरुभूमि। तो इसका करेक्ट आंसर है सहारा मरुभूमि, विश्व की सबसे विशाल मरुभूमि है। नेक्स्ट वन, एशिया में सबसे विशाल मरुभूमि कौन सी है? सहारा, थार, गोबी या फिर ग्रेट सैंडी? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है आपका गोबी मरुभूमि, option number C. Next one, भूमध्य रेखा के समांतर कौन सी रेखा होती है? तो अक्षांश रेखा, ऑप्शन बी जो है अक्षांश रेखा, ये भूमध्य रेखा के समांतर होती है, मतलब कि पैरेलल फॉर्म में ये चलती है। नेक्स्ट वन है, श्रीलंका की राजधानी कहाँ पर है? कोलंबो, जाफना, ढाका या फिर काठमांडू? तो कोलंबो जो है ऑप्शन नंबर ए श्रीलंका की राजधानी है। विश्व का सबसे गहरा महासागर कौन सा है? विश्व का सबसे गहरा महासागर का नाम है प्रशांत महासागर, option number B. Next one, सबसे छोटा देश जनसंख्या के अनुसार कौन सा है? वेटिकन सिटी, नौरू, मोनाको या फिर पलाऊ? तो ऑप्शन ए वेटिकन सिटी जो है वो इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। और सबके आंसर यहाँ पे बिल्कुल सही हैं। सचिन कुमार, अखिल डोगरा, आशीष चौधरी, अपना कमेंट ज़रूर करते रहें। वीडियो को आप अगर बिल्कुल सुन के भी अगर आप अपनी तैयारी कर रहे हैं तो वो भी आपके लिए बिल्कुल सही है। सुन के भी आपकी तैयारी हंड्रेड परसेंट बिल्कुल सही रहेगी। वीडियो को अगर आप दो या तीन बार भी अगर आप सुनते हैं तो आपको क्वेश्चन जो है वो डेफिनेटली याद हो जाएंगे। नेक्स्ट वन है, ऑस्ट्रेलिया की मुद्रा क्या है? येन, ऑस्ट्रेलियाई डॉलर, ऑस्ट्रेलिया ऑस्ट्रेलियन पाउंड या फिर युआन? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number B Australian dollar. ये जो है ये ऑस्ट्रेलिया की मुद्रा है। नेक्स्ट वन, अफगानिस्तान की राजधानी क्या है? रावलपिंडी, कंधार, काबुल या फिर समरकंद? तो अफगानिस्तान की राजधानी है Kabul, option number C. Next one, Jamaica की राजधानी क्या है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, काफ़ी बार पूछा जा चुका है ये। तो करेक्ट आंसर इसका रहेगा वो है Kingston, option number D. Next one, Bangladesh की मुद्रा क्या है? टका, रुपया, येन या डॉलर? तो बांग्लादेश में जो है वो हमारा चलता है टका, ऑप्शन नंबर ए, बांग्लादेश की मुद्रा है टका। नेक्स्ट वन, जापान की मुद्रा क्या है? आपको यहाँ पे इसका आंसर बताना है कि जापान की मुद्रा क्या है। तो ऑप्शन नंबर ए येन जो है ये जापान की मुद्रा है। नेक्स्ट वन, इंडोनेशिया की राजधानी क्या है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जकार्ता जो है वो इंडोनेशिया की राजधानी है। काफ़ी बार Army के एग्जाम में पूछा जा जाने वाला क्वेश्चन है। प्रीवियस ईयर में भी काफ़ी बार ये क्वेश्चन आपका पूछा जा चुका है। नेक्स्ट वन, ढाका किस देश की राजधानी है? तो ढाका जो है ये है बांग्लादेश की राजधानी। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट वन, सबसे अधिक रबड़ किस देश में उत्पन्न किया जाता है? मॉरिशियस, थाईलैंड, मलेशिया या फिर ब्राज़ील? तो इसका जो करेक्ट आंसर रहेगा कि सबसे अधिक रबड़ जो है वो कहाँ पे उत्पादित होता है, तो वो है हमारा option number C Malaysia. Next one, संसार की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो संसार की सबसे लंबी नदी है नील नदी, ऑप्शन नंबर सी। और घनत्व के अकॉर्डिंग जो है वो हमारी रहेगी अमेजन नदी। पूरी संसार, सारे संसार की सबसे लंबी नदी है नील, और अगर डेंसिटी या घनत्व की बात करें तो वो है हमारी अमेजन नदी। नेक्स्ट वन, साउथ अफ्रीका की मुद्रा क्या है? क्यात, रैंड, डॉलर या फिर इनमें से कोई नहीं? तो इसका जो करेक्ट आंसर रहेगा वो है हमारा रैंड, साउथ अफ्रीका की ये मुद्रा है। नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए, मध्य रात्रि के सूर्य का देश किसे कहा जाता है? आप अपना कमेंट ज़रूर करें इस क्वेश्चन के लिए, जापान, नॉर्वे, आयरलैंड या फिर मलेशिया को। मध्य रात्रि का सूर्य किस देश को जाना जाता है? काफ़ी कॉमन सा क्वेश्चन है क्योंकि हर बार ये क्वेश्चन आपके दिमाग में आता है। तो नॉर्वे इसका सही आंसर है। विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? अफ्रीका, यूरोप, एशिया या फिर ऑस्ट्रेलिया? तो करेक्ट आंसर जो है वो इसका रहेगा option number C Asia. Asia जो है ये पूरे विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप है। नेक्स्ट वन, थाईलैंड की राजधानी क्या है? थाईलैंड की राजधानी है Bangkok, option number D. Next one, Iraq की राजधानी क्या है? तो इराक की राजधानी है तेहरान। राजधानियों से रिलेटेड क्वेश्चन है आपके लिए ये। पहले मुद्राओं से रिलेटेड क्वेश्चन डिस्कस किए और अब जो है वो राजधानियों से रिलेटेड क्वेश्चन डिस्कस किए, क्योंकि आपके एग्जाम में जो है वो एक क्वेश्चन इसका बनता ही बनता है। नेक्स्ट वन, सऊदी अरब की मुद्रा क्या है? सऊदी अरब की मुद्रा जो है वो है हमारी riyal, option number C. Next one, चीनी का प्रमुख उत्पादक देश कौन सा है? तो चीनी का सबसे प्रमुख उत्पादक देश जो है वो है हमारा भारत। चीनी का सबसे प्रमुख उत्पादक देश कौन सा है? तो वो है हमारा भारत। और भारत के यूपी में जो है वो सबसे ज़्यादा चीनी की पैदावार की जाती है। नेक्स्ट वन, पेरिस किस नदी के किनारे बसा है?
आपको आंसर बताना है कि पेरिस कौन सी नदी के किनारे बसा है? तो सीन नदी के किनारे पेरिस शहर बसा है। नया नेक्स्ट वन है, म्यांमार किसका नाम है? पहले भी डिस्कस किया है हमने, बर्मा का ये नाम है। भूटान की राजधानी क्या है? तो भूटान की राजधानी है थिम्पू। नेक्स्ट वन, दक्षिण गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन कौन सा होता है? सबसे बड़ा दिन होता है 22 दिसंबर। नेक्स्ट वन, टिग्रिस नदी किस देश में बहती है? तो टिग्रिस नदी जो है ये बहती है हमारी इराक में। नेक्स्ट वन, ऑस्ट्रेलिया की राजधानी क्या है? सिडनी, कैनबेरा, तस्मानिया या फिर इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन नंबर बी कैनबेरा जो है ये ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है और यहाँ पे ऑस्ट्रेलियाई डॉलर जो है वो यहाँ की मुद्रा है। नेक्स्ट वन, रॉकी पर्वत श्रृंखला कहाँ पर है? आपके कमेंट जो हैं वो नहीं रुकने चाहिए, आंसर आपको यहाँ पे बताना है। रॉकी पर्वत श्रृंखला कहाँ पर स्थित है? दक्षिण अमेरिका, उत्तरी अमेरिका, एशिया या फिर यूरोप। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है आपका उत्तरी अमेरिका। नेक्स्ट वन, आल्प्स पर्वत श्रृंखला कहाँ पर पड़ती है? दक्षिण अमेरिका, उत्तरी अमेरिका, एशिया या फिर यूरोप। आल्प्स श्रृंखला कहाँ पर है? तो इसका करेक्ट आंसर रहेगा option number D Europe. Next one, Brazil किस पदार्थ का सबसे बड़ा निर्यात करता है? तो ब्राजील जो है वो सबसे ज़्यादा क्या उत्पादित करता है, किसका निर्यात सबसे अधिक करता है? तो इसका सही आंसर है option B coffee. Next one, हवाई द्वीप निम्न में किस देश का भाग है? रूस, इंग्लैंड, अमेरिका या फिर ऑस्ट्रेलिया। तो ऑप्शन सी अमेरिका इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। सबसे छोटा महासागर कौन सा है? प्रशांत, आन्या, हिंद या फिर आर्कटिक। तो सबसे छोटा महासागर है महासागर है आर्कटिक और सबसे बड़ा जो है वो है हमारा प्रशांत महासागर। नेक्स्ट वन, सवाना क्या है? Army में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, सवाना को क्या कहा जाता है? सवाना है क्या? ऑस्ट्रेलिया में शीतोष्ण घास का मैदान, ध्रुवीय क्षेत्रों में बलुई मिट्टी, अफ्रीका में उष्णकटिबंधीय घास का मैदान या फिर चीन में जलोढ़ उपजाऊ मिट्टी। तो इसका आंसर आपको बताना है, करेक्ट आंसर रहेगा अफ्रीका में उष्णकटिबंधीय घास के मैदान को सवाना कहा जाता है। नेक्स्ट वन है, संसार की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है?
मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो संसार की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो वो है हमारी माउंट एवरेस्ट। माउंट एवरेस्ट जो है संसार की सबसे ऊंची चोटी है, जो कि हमारी नेपाल पे पड़ती है। विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात किस देश में है? सूडान, वेनेजुएला, भारत या फिर तिब्बत? तो करेक्ट आंसर इसका रहेगा ऑप्शन नंबर बी, वेनेजुएला में पूरे विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात है। नेक्स्ट वन, क्षेत्रफल की दृष्टि से अफ्रीका महाद्वीप का सबसे बड़ा देश कौन सा है? आपको क्षेत्रफल के अकॉर्डिंग बताना है, आपके चार ऑप्शन से ही एक करेक्ट आंसर आएगा आपका। तो ऑप्शन सी सूडान जो है वो क्षेत्रफल के अकॉर्डिंग, मतलब कि एरिया वाइज जो है वो अफ्रीका महाद्वीप का सबसे बड़ा देश है। Next one, most important question army के लिए, भारत और पाकिस्तान के बीच की रेखा को क्या कहा जाता है? मैकमोहन, ड्यूरेंट रेखा, रेड क्लिफ या फिर इनमें से कोई नहीं? जल्दी से इसका आंसर आना चाहिए। भारत और पाकिस्तान के बीच की रेखा को क्या कहा जाता है? तो रेड क्लिफ रेखा जो है ये भारत और पाकिस्तान के बीच है। और भारत और चीन के बीच कौन सी है? जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताएं। भारत और चीन के बीच कौन सी रेखा खींची गई है, ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। जल्दी से कमेंट करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है अब हमारा, दक्षिण अफ्रीका की राजधानी क्या है? दक्षिण अफ्रीका की राजधानी पूछी गई है, तो करेक्ट आंसर इसका रहेगा Pretoria, option number A. Next one, संसार की छत किसे कहा जाता है? तो संसार की छत जो है वो है हमारा पामीर के पठारों को जो है वो संसार की छत कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संसार का सबसे बड़ा द्वीप ग्रीनलैंड है, ये किसका एक अंग है? नॉर्वे का, उत्तर अमेरिका का, डेनमार्क का या फिर कनाडा का? जल्दी से इसका आंसर करें कि कौन सा करेक्ट आंसर रहेगा। तो ऑप्शन सी डेनमार्क जो है वो इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट वन, एशिया का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? एशिया का जो सबसे बड़ा द्वीप है वो कौन सा है? सुमित, सुमात्रा, श्रीलंका, बोर्नियो या फिर ग्रीनलैंड? तो करेक्ट आंसर है Borneo, option number C. Next one, सबसे अधिक गीला स्थान कौन सा है? बेटेस्ट स्पॉट कौन सा है हमारा? चेरापूंजी, माउसिनराम, सिंगापुर या फिर बेलिन? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी मासिनराम। आपको बताना है कि भारत के किस राज्य में ये स्थान पड़ता है, सबसे अधिक बारिश जो है वो यहाँ पे होती है।
सो यहाँ पे राहुल कुमार का आंसर आया है मैकमोहन रेखा, बिल्कुल सही आंसर है उनका। भारत और चीन के बीच जो है वो मैकमोहन रेखा जो है वो खींची जाती है। अमित चौधरी का आंसर भी बिल्कुल सही है। राकेश कुमार का ऑप्शन भी बिल्कुल सही है। कमेंट साथ साथ में करते रहें तभी आपकी तैयारी जो है वो बिल्कुल अच्छे तरीके से हो पाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, प्रथम उत्पादक के रूप में कौन सा युग्म गलत है? आपको यहाँ पे एक गलत युग्म बताना है। तो पारे, पारा जो है वो इटली में सबसे अधिक होता है, चांदी मैक्सिको में, चांदी दक्षिण अफ्रीका या फिर सोना दक्षिण अफ्रीका में। तो इसका जो गलत है वो है चांदी दक्षिण अफ्रीका। चांदी जो है वो सबसे अधिक मैक्सिको में उत्पादित की जाती है। नेक्स्ट वन, अधिकतम फसल उत्पादन के रूप में कौन सा युग्म गलत है? आपको बताना है कि इसमें से कौन सा आपका करेक्ट आंसर नहीं है उत्पादक के लिए। भारत में क्या सबसे अधिक चावल होते हैं? क्या चावल सबसे अधिक चीन में होते हैं? तंबाकू के लिए अमेरिका फेमस है या फिर कॉफ़ी के लिए ब्राज़ील फेमस है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, भारत और चावल। भारत में जो है वो सबसे अधिक चावल नहीं पाए जाते, चीन में सबसे अधिक चावल का उत्पादित किया जाता है। ये पूरे विश्व के अकॉर्डिंग जो है वो हम बात कर रहे हैं। नेक्स्ट वन है, पेट्रोलियम पदार्थों का सबसे अधिक उत्पादक देश कौन सा है? इराक, सऊदी अरब, ईरान या फिर कुवैत। तो सबसे अधिक पेट्रोल कहाँ पे पाया जाता है? इराक, सऊदी अरब, ईरान या फिर कुवैत। तो इसका जो करेक्ट आंसर आपका रहेगा वो है ऑप्शन नंबर बी, सऊदी अरब। ये सभी जो कंट्री हैं ये साथ साथ में ही बसी हैं, तो सऊदी अरब में सबसे अधिक पेट्रोल पाया जाता है और यहीं से जो है वो भारत के लिए भी कच्चा तेल प्रोवाइड किया जाता है। नेक्स्ट वन है, निम्न में से कौन सा गलत है वो आपको बताना है। विश्व की सबसे लंबी नदी नील है, दूसरी सबसे लंबी नदी अमेजन है, चीन की सबसे लंबी हवांग नदी है, चीन की सबसे लंबी नदी यांग सी क्यांग नदी है। तो इसका जो करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन के अकॉर्डिंग वो है ऑप्शन नंबर सी, चीन की सबसे लंबी नदी जो है वो हवांग नदी नहीं है, चीन का शोक जो है उसे हवांग नदी के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट वन, कौन सा इसमें आपका गलत है वो आपको बताना है। सहारा उत्तरी अफ्रीका, गोबी का एशिया, कालाहारी मरुस्थल दक्षिण अफ्रीका या फिर थार अरब देश। कौन सा इसका एक्यूरेट नहीं है? तो ऑप्शन नंबर डी इसका गलत है, थार अरब देश। थार, जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताएँ कि थार मरुस्थल कहाँ पर है। अगर ये अरब देश में नहीं है तो थार मरुस्थल कहाँ पर है? जल्दी से साथ साथ में कमेंट बॉक्स में बताते रहें। राकेश कुमार जी का आंसर आया है कि मानसीनराम जो है वो ये हमारा भारत के मेघालय में पड़ता है, तो बिल्कुल सही आंसर है उनका।
राहुल कुमार का भी आंसर बिल्कुल करेक्ट है। साथ साथ में कमेंट करते रहें। जो आपके लिए क्वेश्चन है वो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट सीरीज़ है। हर टाइप के एग्ज़ाम के लिए इसी टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और टाइप बाय टाइप जो है जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं वो आपके लिए एक ही वीडियो में हम आपके लिए लेके आए हैं। तो वीडियो को आप ज़रूर लाइक करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व में नदियों के किनारे बसे शहर में कौन सा एक गलत है? तो वो आपको यहाँ पे बताना है कि कौन सा ऑप्शन आपका यहाँ पे गलत है। तो ऑप्शन डी लाहौर जो है ये सिंध नदी के किनारे नहीं बसा है, ऑप्शन डी इसका बिल्कुल गलत है। नेक्स्ट वन, उद्योग और उनसे जुड़े शहरों में कौन सा गलत है? इसका आंसर आपको बताना है कौन सा गलत ऑप्शन है इसमें। तो इंग्लैंड लीडर्स सूत्री सूती वस्त्रों से ये रिलेटेड नहीं करता है। नेक्स्ट वन है, निम्न शहरों में सॉरी निम्न शहरों के साथ उनकी प्रसिद्धि का मुख्य कारण दिया गया है। तो गलत इसमें आपको बताना है कि कौन सा इसका गलत ऑप्शन है जो कि हमारा इनके साथ मैच नहीं करता है। तो ऑप्शन नंबर डी जो कि हमारा मक्का साउथ अफ्रीका जो कि ईसा मसीह का जन्म स्थान है, ये वाला ऑप्शन हमारा गलत है।
मैं ये बता देता हूँ आपको कि ईसा मसीह का जो जन्म स्थान है वो जेरूसलम है। ठीक है जी। तो इसके बाद हमारा भारतीय भूगोल के ऊपर जो है वो प्रश्न स्टार्ट हो रहे हैं। तो भारतीय भूगोल से जुड़े हुए प्रश्नों का हल अब हम जान लेते हैं। तो बताएं, कमेंट तो करें भैया, आंसर कैसे लग रहे हैं। राहुल कुमार तो पूरी फॉर्म में आ गए हैं। राजस्थान पहले से ही आंसर बता दिया है। तो स्टार्ट करते हैं हम। जिम कार्बेट नेशनल पार्क कहाँ पे है? Jim Corbett national park Uttarakhand में है और ये भारत का सबसे पुराना जो है वो अभयारण्य यानी कि पार्क भी है। सरिस्का अभयारण्य कहाँ पर स्थित है? तो सरिस्का अभयारण्य जो है वो राजस्थान में स्थित है। अगला सवाल, भारत विश्व में सबसे बड़ा निर्यातक किसका है? अभ्रक का। बंदरगाहों में कौन सा भारत के पूर्वी तट पर स्थित है? तो आंसर है पारा महाद्वीप या पारवी बंदरगाह जो है पाराद्वीप बंदरगाह वो हमारे पूर्वी तट पर स्थित है। जनगणना 2011 का ये क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है, फिर भी हम इसको रिपीट कर लेते हैं। सन 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक घनत्व वाला प्रांत कौन सा है? तो इसका आंसर है बिहार। अब जनगणना जो है वो कब होगी कमेंट करके जरूर बताएं।
किस राज्य में समुद्र तट नहीं है? बहुत से राज्य हैं जिनमें समुद्र तट नहीं है। तो आंसर हो गया इसका मध्य प्रदेश, वो सेंटर में आता है। इसी प्रकार से अगला सवाल, गंगटोक किस प्रांत की राजधानी है? तो आंसर है सिक्किम की राजधानी गंगटोक है। पणजी किस राज्य की राजधानी है? आंसर है गोवा। भारत में सोने की खान किस राज्य में स्थित है? कर्नाटक। चीनी किस फसल से तैयार की जाती है? आंसर है गन्ने से। सरसों किस मौसम की फसल है? तो आंसर है रबी की फसल। बाघा यानी कि बाघा बॉर्डर सीमा किस देशों के बीच में स्थित है? आंसर है भारत और पाकिस्तान यानी कि पंजाब के साथ में। चिल्का झील कहाँ पर स्थित है? तो आंसर है उड़ीसा। मरुस्थल में कैसी मिट्टी पाई जाती है? कमेंट करते रहो साथ साथ में। बालू रेत। स्वर्ण मंदिर कहाँ स्थित है? अमृतसर। कपास की खेती के लिए कौन सी मिट्टी प्रयुक्त की जाती है? काली मिट्टी। डल झील कहाँ पर स्थित है? जम्मू कश्मीर। अंडमान निकोबार की राजधानी क्या है? पोर्ट ब्लेयर। बिहार का विषाद किसे कहते हैं? कोसी। भारत में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य कौन सा है? गोवा। मिजोरम की राजधानी क्या है? आइजोल। मथुरा किस नदी के किनारे पर स्थित है? यमुना। दमन और द्वीप की राजधानी क्या है? दमन। भाखड़ा नंगल बांध किस नदी पर बना है? सतलुज नदी पर। निम्न में से कौन सा डेल्टा नहीं बनाती? कौन सी डल, नदी डेल्टा नहीं बनाती? यमुना। कर्क रेखा किस राज्य से होकर गुजरती है? आंसर है मध्य प्रदेश। झारखंड की राजधानी क्या है? रांची। पिछोला झील भारत के किस राज्य में स्थित है? उदयपुर, राजस्थान। भारतीय मानक समय कितना है? तो वो है साढ़े पाँच घंटे ग्रीनविच से आगे है।
अमरकंटक मध्य प्रदेश के न, किस नदी का उद्गम स्थान है? नर्मदा। त्रिपुरा राज्य की को कितने भारतीय राज्यों की सीमा छूती है? दो राज्यों की। निम्न में से किस राज्य में समुद्र तट रेखा नहीं है? फिर से वही सेम ऐसे ही आगे बहुत से राज्य हैं जिनमें समुंदर ही नहीं है, जैसे अब अपने हिमाचल में ही नहीं है, पंजाब में नहीं है, ठीक है जी, मध्य प्रदेश में नहीं है, कहाँ से लाएंगे समुंदर? ठीक है जी, हमारे यहाँ पे तो खड्ड नाले हैं। पूरब से पश्चिम की ओर बहने वाली नदी, तो आंसर है नर्मदा। कान्हा पार्क कहाँ पर है? मध्य प्रदेश। भारत में सबसे अधिक कॉफ़ी का उत्पादन होता है कर्नाटक। रणजीत सागर बांध कौन सी नदी पर बनाया गया है? रावी। अलमती बांध किस नदी पर बनाया गया है? कृष्णा। भारत की एक महत्वपूर्ण रबी फसल कौन सी है? गेहूं। पटना शहर किस नदी पर बसा है? आंसर है गंगा। हम गंगा के किनारे रहने वाले हैं भैया। भारत के लिए किस राज्य में भरपूर मात्रा में लिग्नाइट पाया जाता है? तमिलनाडु में। भारत के किस स्थान पर औसत सर्वाधिक वर्षा होती है? अब जो है ये ऑप्शन गलत गिनी जाएगी। इस वक्त ऑप्शंस दी गई हैं चेरापूंजी, मगर मानसेन राम मेघालय जो है वो आंसर आएगा। मासेन राम बेटा जी याद रख लीजिएगा, मासेन राम। राहुल बोल रहे हैं कि महानदी भी डेल्टा नहीं बनाती है। हाँ ब्रदर, अगर ऑप्शन हो तो ठीक है जी। और चलते हैं हम आगे। काजीरंगा किसके लिए जाना जाता है? राइनो, एक सींग वाला गैंडा। तो वाराणसी किस नदी के किनारे स्थित है? गंगा। यूपी में है वाराणसी। भारत में यूरेनियम का उत्पादन कहाँ सबसे अधिक होता है? झारखंड। भारत की सबसे पुरानी तेल रिफाइनरी कौन सी है? दिगबोई। दार्जिलिंग कहाँ पर स्थित है? पश्चिम बंगाल। हीराकुंड बांध किस राज्य में स्थित है? उड़ीसा।
उत्तराखंड राज्य की सीमा किन देशों से जुड़ी है? तिब्बत और नेपाल से। तीर्थस्थल ऋषिकेश किस नदी से जुड़ा के किनारे है? गंगा। सरदार सरोवर परियोजना किस नदी पर बनी है? नर्मदा। अगला सवाल, नाथुला एक स्थान है जहां चौतालीस वर्षों बाद भारत चीन सीमा व्यापार फिर शुरू किया गया है, वे किस भारतीय सीमा पर स्थित है? सिक्किम। आगरा के से कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग गुजरता है? एन एच टू। मानस अभयारण्य कहाँ पर स्थित है? असम। काजू का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य केरल। किस राज्य में रेलवे लाइन नहीं है? सिक्किम। एंटीबायोटिक दवाइयों की फैक्ट्री कहाँ पर स्थित है? ऋषिकेश। और सबसे बड़ी जो है वो रैनबैक्सी कंपनी। पद्मावती किस नदी की दो नदियों के संगम से बनी है? गंगा और ब्रह्मपुत्र। किस फसल की बुआई और कटाई के बीच अंतराल पाया जाता है? आंसर है गन्ना। सबसे ज़्यादा जो है टाइम पीरियड गन्ने की फसल में लगता है। स्पीड में दीजिए, गेड़ा दे दो भैया आंसर का, जल्दी जल्दी गेड़ा दो और जल्दी से कमेंट करते रहो। टंगस्टन सर धातु सर्वाधिक पाई जाती है राजस्थान में। गुलाबी क्रांति किससे जुड़ी है? झींगा मछली उत्पादन से। निम्नलिखित में से वे राज्य कौन सा है जिसकी सीमा म्यांमार से नहीं मिलती? आंसर है असम। भारतवर्ष की सबसे बड़ी सिंचाई नहर का नाम सरहिंद नहर नहीं, इंदिरा गांधी नहर होगा, सरहिंद नहीं होगा, इंदिरा गांधी नहर। वैसे स्वेज नहर सबसे बड़ी आ गई आपकी। आ, किस राज्य में गेहूं की प्रचुर मात्रा होती है? सबसे ज़्यादा गेहूं उत्तर प्रदेश में। गोल क्रांति किससे जुड़ी है? आलू उत्पादन से। भारत में शंकुधारी वन कहाँ पर पाए जाते हैं? हिमालय में, जैसे हमारे देवदार के पेड़। कोयना जल विद्युत परियोजना कहाँ पर स्थित है? महाराष्ट्र। एशियाई जंगली गधा कहाँ पाया जाता है? कच्छ का रण में।
भारत का कौन सा राज्य तीन ओर से सीमाओं से घिरा हुआ है? त्रिपुरा तीनों से घिरा हुआ है। अब हम भारत और सामान्य तथ्य के संबंधित प्रश्नों को जोड़ने जा रहे हैं और चौधरी जी फिर से आ गए हैं और दे दिया है गेड़ा, भैया दोबारा से आ गए हैं। जल्दी से लक्की आंसर देते रहो, आंसर देते रहो बेटा। निम्नलिखित में से सबसे लंबी दूरी तय करने वाली गाड़ी कौन सी है? इस वक्त हिमसागर बताया जा रहा है, मगर मैं आपको बता दूं विवेक एक्सप्रेस को याद रखें आप, ऑप्शन के अनुसार ये अभी ये है। कुंभ मेला का आयोजन कितने वर्षों बाद होता है? बारह वर्षों बाद होता है। कौन सा कथन ठीक नहीं है? तो इसलिए हम ठीक वाले ही पढ़ेंगे। एक मई 1940 को इंग्लैंड में विश्व की पहली डाक टिकट जो है वो शुरू हुई थी 1840 में। ऐसे ही 1 अक्टूबर अठारह को भारत की पहली डाक टिकट शुरू हुई थी। देख लो कितने वर्ष का अंतराल है। 15 अगस्त 1972 को भारत में छह अंकों का पिन कोड प्रणाली, यानी कि जैसे हमारे ही Palampur का पिन कोड 176061 है, छह अंकों का, वो कब शुरू हुआ था? उन्नीस सौ बहत्तर से। तो डी ऑप्शन जो है वो इसकी रॉन्ग, यानी कि इस वक्त के अनुसार सही गिनी जाएगी, पर मैं गलत नहीं बोलूंगा इसलिए नहीं बोल रहा हूं। राष्ट्रीय एरोनॉटिकल प्रयोगशाला कहां, किस स्थान पर है? बेंगलोर। निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? फिर से कथन गलत है इसलिए हम सही वाले बोलेंगे। राष्ट्रीय बायोलॉजिकल प्रयोगशाला Palampur हिमाचल प्रदेश Kangra डिस्ट्रिक्ट में है भैया। कितने व्यक्ति Kangra के हैं वो वीडियो जरूर शेयर कर देना यार, आपके Palampur का नाम आ गया। राष्ट्रीय केमिकल प्रयोगशाला पुणे में स्थित है। केंद्रीय औषधि अनुसंधान केंद्र लखनऊ में है। और डी ऑप्शन जो है वो इस वक्त के अनुसार सही है, मैं उस ऑप्शन को नहीं बोलूंगा क्योंकि ये ऑप्शन असल में गलत है, आप गलत याद नहीं करेंगे। अगला सवाल उन्नीस सौ, सॉरी, कौन सा कथन गलत है? फिर से आ गया, सही कथन याद रखेंगे। देखिए खान, केंद्रीय खान अनुसंधान केंद्र असल में धनबाद में था। खान वो कोयले की खान की बात की जा रही है बेटा, को तो कोयले की खान कहाँ है? धनबाद में। केंद्रीय सड़क अनुसंधान केंद्र कहाँ है? नई दिल्ली में। केंद्रीय खाद्य एवं तकनीकी अनुसंधान संस्थान मैसूर में है। जो गलत है तो वो मैं आपको बता रहा हूं। नीलेश धीरे धीरे बोलो, धीरे धीरे भैया, आप जल्दी जल्दी जवाब दो।
तो डी ऑप्शन जो है वो गलत है यहाँ पे, तो उसी ऑप्शन के अनुसार चलते रहेंगे। अगला सवाल है, भारत का प्रथम परमाणु केंद्र कौन सा है? तारापुर। फिर से गलत कथन के लिए पूछा जा रहा है कि कथन कौन सा गलत होगा, मगर हम गलत को नहीं बोलेंगे क्योंकि आपको आंसर रटने हैं, याद करने हैं। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान केंद्र बेंगलोर में है। थुम्बा रॉकेट लॉन्चिंग स्टेशन जो है वो केरल में है। उपग्रह लॉन्चिंग जो है वो श्रीहरिकोटा, यानी कि भारत का पहला जो है वो श्रीहरिकोटा में स्थित है। इसी प्रकार से श्रीहरिकोटा में स्थित है। विक्रम साराभाई जो है वो त्रिवेंद्रम में है, यहाँ पे महाराष्ट्र में बताया जा रहा है, तो इसलिए ये बेस्ट रहेगा। किस स्थान को अणुशक्ति केंद्र नहीं है? अब ये जो है कलपक्कम, नारोरा और रावत भाटा में स्थित है। यहाँ पर नहीं पूछा है इसलिए मैं इसका आंसर नहीं बोल रहा हूँ। तो सी ऑप्शन जो है इस वक्त के अनुसार सही है, मगर ये गलत है असल में। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो आपने सही वाले याद रखने हैं। 1927 को भारत और मुंबई, बंबई और कलकत्ता दो निजी ट्रांसमीटरों के बीच जो है रेडियो ट्रांसमीटर या ट्रा, रेडियो प्रसारण शुरू हुआ था भारत में। कब? 1927 में। सितंबर उन्नीस सौ को दिल्ली का पहला दूरदर्शन केंद्र स्थापित हुआ था। 15 अगस्त उन्नीस सौ बासी को रंगीन दूरदर्शन राष्ट्रीय सेवा शुरू हुई थी। उन्नीस सौ सैंतालीस को नहीं हुआ था रेडियो प्रसारण, याद रखिएगा ये गलत है। अगला प्रश्न है, फिर से गलत ही पहचानना है। और आपको मैंने अभी बताया है कि थुम्बा जो रॉकेट जो लॉन्च किया जाता है वो कहाँ पर है? केरल में। यहाँ पर देखिए केरल पर है, तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन में जो है वो कहाँ बता दिया गया, गलत बता दिया गया ना। आंध्र प्रदेश में नहीं है। थुम्बा रॉकेट लॉन्चिंग स्टेशन कहाँ है? वो है, कमेंट करिए जल्दी से, फिर से कमेंट करिए, मैं तो भूल गया भैया।
केरल में है, केरल। फिर से देखिए, थुम्बा लॉन्चिंग स्टेशन कहाँ है? केरल में। तो यहाँ पर आंध्र प्रदेश गलत दिया था। और हम याद कर लेते हैं, विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र त्रिवेंद्रम में है। उन्नीस सौ सैंतालीस में रेडियो प्रसारण का नाम आकाशवाणी पड़ा था। भारत का पहला व दूसरा परमाणु प्रशिक्षण पोखरण में किया गया। इसके ऊपर जो है जॉन इब्राहिम की फिल्म भी बनी हुई है, पोखरण। तो शेयर करो यार, आप तो शेयर कर दो भैया, आप ही के लिए इतने प्रश्न लेकर आए हैं, अब तो शेयर करो। भारत का पहला समाचार पत्र 1780 में जेम्स ऑस्टन हैकिक द्वारा कलकत्ता में शुरू किया गया था, उसका नाम बंगाल गजट था। जेम्स हिक्की ने शुरू किया था। याद रखो बच्चे, भारत का पहला समाचार पत्र कौन सा है? बंगाल गजट 1780, और उसके संवाददाता यानी कि जिसने शुरू किया था जॉन जेम्स हिक्की बोल सकते हो या ऑस्टन हिक्की बोलिए। 1789 में मुंबई में पहला समाचार पत्र साप्ताहिका का नाम क्या था? तो उसका नाम था बॉम्बे हेराल्ड। भारतीय भाषाओं में छपने वाला पहला समाचार पत्र कौन सा था? दिग्दर्शन, बंगाली में था ये। वर्तमान में चल रहे समाचार पत्रों में से सबसे पुराना समाचार पत्र कौन सा है? बंगाल गजट। ये बंगाल गजट जो है वो 1780 में शुरू हुआ था। भारतीय का पहला व्यक्ति जिसने प्रेस की स्थापना की थी, बंदे का नाम था बाबू राम। आज वो घर गया हुआ बाबू। भारत की पहली कॉलेज अठारह में हिंदू कॉलेज के नाम से कलकत्ता में स्थापित की गई थी। उसका बदला हुआ नया नाम जो है वो फेंड्रिज कॉलेज है। भारत की पहली मेडिकल कॉलेज कलकत्ता में कब स्थापित की गई थी? 1835 में। भारत का पहली इंजीनियरिंग कॉलेज अठारह में सबसे में कहाँ स्थापित हुई थी? तो आंसर है इसका रुड़की। कथकली नृत्य किस प्रांत से संबंधित है? तो केरल। और ये सांस्कृतिक नाच दिए गए हैं, गलत दिए गए हैं, हम सही वाला ही ढूंढेंगे। तो आप देखिए कि आंध्र प्रदेश का जो नृत्य है वो कुचिपुड़ी है, असम का बिहू है और गुजरात का जो है वो गरबा है। तो कथकली नृत्य कहाँ का है? वो है केरल का। तो इसलिए आपको ये याद रखना है। और कठपुतली जो है वो राजस्थान का आता है। तो जल्दी जल्दी से अपने कमेंट्स करते रहो, शेयर कर दो, सभी शेयर कर दो तो ही आपको बेनिफिट रहेगा। तो आपको आज की मॉक टेस्ट सीरीज कैसी लगी आप कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। तो यहीं से हम अपना जो है महायुद्ध जीके का और आगाज़ कर दिया है, तो यहीं से हम कंप्लीट करते हैं इसको और इसी सीरीज़ को आगे कंटिन्यू हम जल्दी ही करेंगे। तो तब तक के लिए।
जल्द ही आपके साथ मिलेंगे।